तो ये रहा चैप्टर आपका Alternating Current, जिसको हम लोग स्टडी करने वाले हैं। शुरुआत हो चुकी है, यानी Alternating Current. अब Alternating Current क्या होती है? देखिए, डायरेक्ट करंट वो होती है जिसका डायरेक्शन फिक्स्ड होता है और मैग्नीट्यूड भी उस समय फिक्स्ड होता है। तो एक दिशा में अगर आप बनावें तो टाइम के हिसाब से, अगर ये टाइम की एक्सेस है तो आप देखेंगे डायरेक्ट करंट की एक वैल्यू और एक डायरेक्शन साफ फिक्स्ड है एक्सेस के अलोंग, जबकि जो Alternating Current होती है उसका मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन पीरियोडिकली बदलता रहता है। देखिए मैग्नीट्यूड बदल रहा है ना, यहां पर कुछ और करंट है, यहां पर कुछ और करंट है, यहां पर कुछ और करंट है, और यहां तो डायरेक्शन ही बदल गई। आपको असुविधा ना हो बोर्ड एग्जामिनेशन में डेफिनेशन वगैरह या जानकारी लिख पावें, इसके लिए हमने पूरे दिन मेहनत करके आपके लिए बना दिया है। आप सपोर्ट करते रहिए, हम जान लड़ा देंगे आपके लिए। An alternating current is that current whose magnitude changes continuously with time and direction reverses periodically, यानी मैग्नीट्यूड हमेशा बदलता रहेगा Alternating Current का और उसका डायरेक्शन पीरियोडिकली बदलता रहेगा, जैसे कि मैंने डायग्राम में दिखाया है। आपको पता भी होगा, रिवीजन कर रहे हैं तो नहीं पता तो जरूर जान लें। अब इसमें जो ईएमएफ होता है इस कहानी का, यानी Alternating Current का, उसको आप लिख सकते हैं जैसा लिखा हुआ है E is equal to E naught sine omega T। मैं दोबारा लिखूं तो कोई फायदा नहीं होगा, लेकिन फिर भी लिख दे रहा हूं। तो इसे आप इस तरीके से लिखते हैं E is equal to E naught, ये डायग्राम में ऐसे बना रहता है, लिखने में E लिखिएगा तो E is equal to E naught sine omega T, ये हो जाता है इसका E M, E M F, electromotive force, जो आप एनर्जी का सप्लाई या सोर्स लगाएंगे। और इसी तरीके से करंट की बात करें तो आप जानते हैं I is equal to E upon R होता है, तो E naught upon R value रख दीजिए, ये वैल्यू हो जाती है I is equal to I naught sine omega T। ये करंट भी पीरियोडिकली बदलती है, यानी ईएमएफ भी बदल रहा है, करंट की वैल्यू भी बदल रही है। आई को क्या बोलते हैं? ये जो आई है ये instantaneous value of AC current है, मतलब किसी क्षण जो वैल्यू है, भाई किसी टाइम पर आ गए ना तो इस क्षण करंट की वैल्यू क्या है, ये जैसे वैल्यू है सपोज, तो उस वैल्यू की बात कर रहा है, किसी क्षण इंस्टेंटेनियस वैल्यू क्या है। और आई नॉट को बोलते हैं पीक वैल्यू, ये जो आई नॉट यहां पर है इसे बोलते हैं पीक वैल्यू या मैक्सिमम वैल्यू, पीक वैल्यू या मैक्सिमम वैल्यू। ये 11th क्लास में जैसे आपने एस एच एम वगैरह पढ़ा था, कुछ हल्का फुल्का अंदाजा ले लीजिए वहां से, कुछ उसी टाइप का समझ लीजिए। तो पीक वैल्यू या maximum value of AC and it is called current amplitude. उसको क्या बोलते हैं आप? Current amplitude. एम्पलीट्यूड हो गया ना मैक्सिमम वैल्यू। तो ये एक, एक, अ, लॉजिकल जानकारी, बेसिक जानकारी। आगे बात शुरू करते हैं हम लोग, आगे ले जाते हैं। इंपॉर्टेंट स्लाइड है बहुत आपके लिए। देखिए जो एसी करंट होती है ना, वो तो हमेशा बदल रही होती है भाई, ऐसे ऐसे जा रही है जैसे आपने देखा। अब इस चक्कर में अगर आपसे पूछा जाए कि भाई इसकी एवरेज वैल्यू क्या होगी, तो एवरेज वैल्यू को क्या बोलेंगे आप? उसकी देखिए डेफिनेशन लिखिए, पकड़िएगा, एग्जामिनेशन में पूछी जाए तो बता दीजिएगा उसको, कोई टेंशन नहीं।
तो मीन और average value of AC alternating current, it is defined as the value of the direct current. देखिए डेफिनेशन में डायरेक्ट करंट का हवाला दिया गया है। It is defined that the value of the direct current which sends same charge, इसको नोट कीजिए, same charge in a circuit in the same time as it's sent by the given alternating current in its half time period. तीन कीवर्ड्स आए हैं यहां पर। हाफ टाइम पीरियड में जितना Alternating Current चार्ज भेजता है उतना डायरेक्ट करंट जितना चार्ज भेजेगा इन ए सर्किट वो उसकी करंट की वैल्यू होगी। देखिए लिखा ना, it is defined that the value of that direct current, direct current की वो वैल्यू जो उसी टाइम में उतना चार्ज भेज दे। तो इस तरह क्योंकि क्या है ना कि चार्ज में तो वो होता नहीं ऊपर नीचे बदलने की कहानी, भाई चार्ज तो चार्ज है, फ्लो हो रहा है तो फ्लो हो रहा है, तो चार्ज में तो कोई चक्कर है नहीं। तो हाफ टाइम पीरियड में, हाफ टाइम पीरियड में Alternating Current जितना चार्ज भेजता है उतना ही टाइम में डीसी डायरेक्ट करंट की वो वैल्यू जो उतना ही चार्ज भेज दे उसे हम बोलते हैं मीन या average value of alternating current. Direct current की वो वैल्यू, ध्यान रखिए डीसी की वो वैल्यू, उसे हम बोलते हैं एवरेज वैल्यू ऑफ एसी। इसको ध्यान से पढ़िए, समझ में आ जाएगा। और आई एवरेज को क्या लिखते हो, टू, इसकी बात कर रहे हैं हाफ टाइम में, I average का to two upon pi I naught, और इसकी वैल्यू हो जाती है zero point six three seven I naught. ध्यान दीजिएगा, अगर फुल साइकिल में चले जाएं, इस स्लाइड को भी लगाया जैसे आप पकड़ा बना लें अपनी, अगर हम मीन वैल्यू ले लें Alternating Current की ओवर कंप्लीट साइकिल, तो ये वैल्यू जीरो हो जाएगी कंप्लीट साइकिल के अंदर। कंप्लीट साइकिल का मतलब होता है एक पूरी साइकिल यहां से यहां तक समझ लीजिए एक टाइम पीरियड के अंदर। अगर पूरी वैल्यू निकालेंगे एवरेज तो करंट की वैल्यू शून्य आ जाएगी। तो हाफ टाइम पीरियड का जिक्र किया गया है यहां पर, आप बात पकड़ पाइए। तो हाफ के लिए देखिए लिखा two upon pi I naught, इसी तरह वी के लिए लिख दिया जाएगा, और आरएमएस की बात तो हम लोग आगे अभी करेंगे ही। बात पकड़ में आई ना, हाफ टाइम पीरियड के लिए वैल्यू फुल के लिए जीरो हो जाती है। Thus the mean or average value of alternating current is 2 upon pi और 0.637 times its peak value. ये है इसकी पीक वैल्यू, इसकी 2 बाई टाइम्स या 0.6, 0.637 टाइम्स आई नॉट होती है इसकी वैल्यू। इसी तरह ई एवरेज की बात करेंगे अगर इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स की, तो उसकी वैल्यू भी 2 बाई पाई टाइम्स आती है।
तो बात पकड़ लीजिएगा, आई और ई की बात सीख चुके हैं। अब हम बात करते हैं रूट मीन स्क्वायर की। एक और टर्म आता है जिसको आरएमएस वैल्यू बोलते हैं, ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है साहब। फर्क देखिए, पहले हमने मीन वैल्यू की बात की थी, ये देखिए मीन और एवरेज वैल्यू की। अब हम लोग बात कर रहे हैं रूट मीन स्क्वायर वैल्यू की, जिसे आप वर्चुअल वैल्यू ऑफ एसी भी बोलते हैं। नाम ध्यान रखिए, आरएमएस या virtual value of AC, first class. आगे समझते हैं क्या बोलता है। ये कहता है it is defined as the value of direct current. फिर से कह रहा है कि डायरेक्ट करंट की वो value which produces the same heating effect. पिछले में क्या था, सेम चार्ज, यहां हीटिंग इफेक्ट है। हीटिंग इफेक्ट, भाई हीटिंग इफेक्ट एसी करे डीसी करे, क्या मतलब, कोई प्लस माइनस थोड़ी गर्म हो रहा तो गर्म हो रहा है। तो डायरेक्ट करंट की वो वैल्यू जो सेम हीटिंग इफेक्ट प्रोड्यूस करे in a given resistor as it produced by the given alternating current when passed for the same time, उसको I R M S बोलते हैं। बहुत ही सरल बात, अब बहुत ही मजेदार बात। जिस टाइम में, जिस समय में Alternating Current की, Alternating Current भेजा, कोई हीट मिली आपको, मान लीजिए 10 जूल की हीट मिली, तो डायरेक्ट करंट की वो वैल्यू जो उसी समय में 10 जूल की हीट पैदा कर दे, उसे बोलते हैं, डायरेक्ट करंट की उस वैल्यू को बोलते हैं I R M S. बात खत्म। सेम हीट प्रोड्यूस करनी है डायरेक्ट करंट के द्वारा उसी समय के अंदर, उस वैल्यू को बोल दोगे I R M S. बात खत्म। तो ये, ये फील करने वाली बात, ये जरूरी होता है मेरे हिसाब से, बच्चा फील करे, मैथमेटिकली तो समझे ही समझे। तो आई इफेक्टिव, इसको आई इफेक्टिव भी बोलते हैं, ये आई इफेक्टिव है ऐसे लिखा गया है, बाकी I R M S भी लिखेंगे। I effective I R M S क्या हो जाएगा, one upon root two times I naught. इसको पकड़ के रखिए, ये होता है zero point seven zero seven, सात सौ सात, seven nought seven I naught. James Bond था शायद 707, नहीं पता नहीं क्या था, खैर एनीवे जो भी था, point seven zero seven I naught. बात पकड़ में आई। और जो एवरेज वैल्यू थी देखिए वो अलग थी, मैं याद दिला दूं, 0.367, पकड़ के रखना, सेम ना मिक्सचर करना, ये एवरेज वैल्यू है और ये कौन सी वैल्यू है बेटा, आरएमएस वैल्यू है, पकड़ के रखना। An electrical device reads root mean square value as, जो इलेक्ट्रिकल डिवाइस होती है वो root mean square value read करती है, ठीक है। और इसका मतलब क्या, under root I square mean का ले लो, यानी आई नॉट अपॉन टू, और ये वैल्यू आपने लिखी थी, ऊपर लिखी थी। वी आर एम एस भी ऐसा ही हो जाता है, जीरो पॉइंट जेम्स बॉन्ड सात सौ सात we not. बड़े आसानी रहता है, कुछ इंटरेस्टिंग चीज जोड़ दीजिए, बात मजा आ जाता है। आइए मजा लेंगे आगे, समझ गए ना। आरएमएस वैल्यू और एवरेज वैल्यू बहुत आसानी से, बिल्कुल फंडा clear. Root mean square value of an alternating EMF, अरे भाई देखा तो था, बस डेफिनेशन में जी तोड़ इन्होंने तिकड़म कर दी, कुछ नहीं। वाह सर क्या है, वो कह रहे थे कि करंट, डायरेक्ट करंट की वो वैल्यू, अब कह दो साहब डीसी का वो ईएमएफ जो सेम हीट प्रोड्यूस करे, बात खत्म। ये देखो ये लिखा, it is defined as the value of steady voltage.
That produces the same amount of heat. भाई हीट की चक्कर है आरएमएस में बस। In a given resistance at is produced by the given alternating EMF, वही जो है सारी कहानी वही हो जाती है, बस वोल्टेज उतनी हीट पैदा कर दे जो अल्टरनेटिंग ईएमएफ पैदा कर रहा था, तो उसको बोल दोगे वी आर एम एस या ई आर एम एस। और इसे लिखने का तरीका तीन नोटेशन बनाए हैं। नॉर्मली ये प्रचलित ज्यादा है, ई वर्चुअल भी कह देते हैं, ई इफेक्टिव भी कह देते हैं, क्योंकि यही हमारे तीन तरह से रिप्रेजेंट करते हैं। आई के लिए भी रिप्रेजेंट कर सकते हो तीन तरीके से। और ई आर एम एस की वैल्यू हो गई E naught upon root two, यानी zero point James Bond E naught seven zero seven, बात दिमाग में घुस जाएगा जेम्स बॉन्ड सात सौ सात। बहुत बढ़िया। अरे सवाल आ गया, बहुत सरल सवाल है, और ये दो हजार पता नहीं कब आया था, खैर मैं लिख देता हूं normally. The instantaneous current in an AC circuit is I is equal to, ये देखिए वैल्यू दी है, बड़ा बड़ा लिख देने पे दिमाग में जाने की संभावना ज्यादा है। साहब बोल रहा है कि हमको आरएमएस वैल्यू निकालो, किसकी, टुई टुई I RMS निकालना है, ठीक, और फ्रीक्वेंसी ऑफ दी करंट निकालनी है, ठीक है साहब, एफ निकालनी है, न्यू निकालनी है, जो भी बोल लो, ये दोनों वैल्यू निकालनी है। बहुत ही सरल है साहब, पहचान लेना ये क्या है, आई नॉट. ये फॉर्मूला पढ़ा था, I is equal to I naught sine omega T, इससे कर दो कंपेयर, तो आई नॉट की वैल्यू हो गई ये, और ओमेगा कितना हो गया, दिस इज ओमेगा, सवाल ही खत्म हो गया। और ओमेगा बराबर जानते ही हो टू पाई एफ या न्यू, जो भी लिखना पसंद करते हो या जो किताब पढ़ रहे होगे, एफ मतलब फ्रीक्वेंसी। बस इससे आप आई नॉट, भाई आई और आई नॉट में क्या रिश्ता है I R M S में, बताओ बताओ बताओ। तो I R M S की वैल्यू होती है जेम्स बॉन्ड, जेम्स बॉन्ड है ना, आई नॉट कल खत्म, और ओमेगा पता है तो एफ भी निकल आएगा। पीछे सोल्यूशन है, मैं दिखा देता हूं, लॉजिक पकड़ लिया आपने, बहुत सुंदर बहुत सुंदर। ये देखिए साहब, I R M S की वैल्यू आ गई I naught upon root two. I naught कहां से पकड़ा था, आपने ध्यान दिया था ये आई नॉट है, क्या बात है। और zero point five upon root two value आ गई zero point three five ampere, वही वन अपॉन रूट टू की वैल्यू पॉइंट सात सौ सात जेम्स बॉन्ड होती है। फ्रीक्वेंसी की बात करें तो ये ओमेगा थी, तो आपको जैसे समझाया था, एफ की बात करोगे तो लिख दोगे omega upon two pi, omega की वैल्यू डाल दो 314, टू पाई की वैल्यू डाल दी, 50 हर्ट्ज इज द आंसर. तो ये फ्रीक्वेंसी, ये आरएमएस वैल्यू, इस तरह से न्यूमेरिकल सॉल्व हो जाएगा। ऐसे न्यूमेरिकल बिल्कुल एग्जामिनेशंस में आते हैं, बच्चों जैसे होते हैं, आप तो बड़े सयाने हैं, बुद्धिमान बालक हैं। चलिए आगे चलते हैं। <laughs> फेजर्स एंड फेजर डायग्राम, अब ये तो कमाल की बात हो गई साहब। क्या होता है कि हमारा जो ईएमएफ है और जो करंट है बच्चों, वो होता तो स्केलर क्वांटिटी है भाई, करंट तो स्केलर है ना, और वोल्टेज भी स्केलर है, लेकिन अगर हम इनको एज ए वेक्टर ट्रीट कर लेते हैं तो हमारी Alternating Current की जो स्टडी है वो सरल हो जाती है, एकदम प्रेम से कर लेते हैं। इस वजह से हम लोगों ने इनको फेजर डायग्राम, फेजर एक रूप है वेक्टर का, समझ लीजिए, फेजर डायग्राम्स के रूप में रिप्रेजेंट किया और पूरी स्टडी की। और एक सुंदर बात आपको क-, दिखाऊंगा, न्यूमेरिकल आगे मैंने डाला है कि आखिर इसको वेक्टर मानने की जरूरत क्यों पड़ी। किताब में शुद्ध तरीके से नहीं मिलेगा, हम समझा देंगे आपको। बात पकड़ में आ रही है ना कि भाई जब हमें कैसे पता चलेगा, तो ये पता चलेगा। अभी आप देखिए न्यूमेरिकल में मैंने डाल रखा है, बात पकड़ में आ रही क्या? तो हम लोग अगर Alternating Current को और अल्टरनेटिंग ईएमएफ को वेक्टर क्वांटिटी या फेजर डायग्राम के रूप में, रोटेटिंग वेक्टर्स के रूप में रिप्रेजेंट करें और वेक्टर की तरह ट्रीट करें तो हमारी स्टडी सरल हो जाती है, जबकि वो वेक्टर क्वांटिटी है नहीं, है तो स्केलर, लेकिन ट्रीटमेंट करने पर हमें सारी रिजल्ट्स वैसे ही मिलते हैं जैसे प्रैक्टिकली हमें मिलते हैं। हमारा काम आसान हो जाता है। तो चलो बच्चों शुरू करते हैं व्हाट इज फेजर, क्योंकि फेजर डायग्राम समझना अति आवश्यक है Alternating Current में। ठीक है साहब, तो the study of AC circuits is greatly simplified if we treat alternating current and voltages as phasors. Phasor मतलब वही समझ लीजिएगा, रोटिंग, रोटेटिंग वेक्टर्स के रूप में समझना। समझिए अब फेजर्स क्या होते हैं या फेजर डायग्राम क्या होते हैं, वो भी दो लाइन लिख दी, अगर आपसे एग्जामिनेशन में पूछ लिया जाए तो भी ठीक, ना पूछा जाए तो आना चाहिए, नहीं आगे संभालेंगे कैसे। बहुत सुंदर बात। तो a diagram that represents alternating current and voltage of the same frequency as rotating vectors phasors along with proper phase angle between them is called a phasor diagram. तो उन्होंने कहा है कि Alternating Current और वोल्टेज को हम एक रोटेटिंग वेक्टर से दिखाते हैं। ऐसे समझ लीजिए, एक हम ऐसे वेक्टर बना लेते हैं और ये घूमते वाला वेक्टर है, ऐसे रोटेट कर रहा है, इस रोटेटिंग वेक्टर से रिप्रेजेंट करते हैं। समझो ये ई है, ई मतलब ईएमएफ ऑफ अल्टरनेटिंग वोल्टेज, ये वाला ई, ये देखिए पकड़िए ऐसे बात, E is equal to E naught sine omega T. तो इसका जो ये समझ लीजिए ओरिजिन है जहां हम घुमा रहे हैं, तो ये जो वेक्टर रोटेटिंग है जिसे बोलते हैं फेजर, इसकी जो फ्रीक्वेंसी होती है एंगुलर रोटेट करने की, ये उसी के बराबर होती है जिसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं हम। साइनसॉइडली, जो साइनसॉइडली मतलब ऐसे ऐसे जाता है ना साइन कर्व की तरह, तो उसके बराबर होती है। दूसरी बात, इसकी जो लेंथ होती है ये ई नॉट के बराबर होगी अगर हम ई को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, इफ दिस इज ई, बात पकड़ना ठीक। इस वेक्टर की लंबाई कितनी है, ई नॉट, यहां से यहां तक के, नाम ए बी सी डी नहीं लिख रहे, बहुत ज्यादा हो जाएगा वरना, चलो भाई लिख ही दो, ए ओ, ए ओ मतलब हो जाएगा ई नॉट, ठीक। अब इसका जो ई होता है वो क्या होता है, किसी टाइम टी पर अगर आप इसका प्रोजेक्शन ड्रॉप कर दें तो इसको बी लिख दो, तो जो बी ओ है वो होती है इसकी इंस्टेंटेनियस वैल्यू।
पकड़ना, ये क्या बना रहे हैं, फेजर डायग्राम बनाने की विधि बता रहे हैं आपको, तब आप पकड़ पाएंगे आगे, तब मजा ले पाएंगे इसी का। तो एक रोटेटिंग वेक्टर, ये फेजर कहते हैं, रोटेटिंग यानी घूम रहा, तो ही ऐसे घूमेगा, ऐसे ऐसे, है ना। घूमने की गति क्या है, तो फ्रीक्वेंसी है एंगुलर स्पीड या एंगुलर फ्रीक्वेंसी ओमेगा, जो कि उस जिस क्वांटिटी को आप रिप्रेजेंट कर रहे हैं जो साइनसोइडली बदलती है उसकी फ्रीक्वेंसी से सेम है। ये ओमेगा और ये ओमेगा सेम है। इसकी लेंथ इसकी एम्पलीट्यूड के बराबर है, यानी मैक्सिमम वैल्यू के बराबर है। इसकी इंस्टेंटेनियस वैल्यू कहां से आती है, उस पल एक्स एक्सिस है, अगर वाई है तो वाई पे प्रोजेक्शन ड्रॉप कर दो, ये वैल्यू ई बन जाती है। और जिस टाइम की बात कर रहे हो तो उस टाइम पर ये कहीं पर था, और इस एंगल को बोल देते हैं फेज एंगल। जैसे ये बन जाएगा ओमेगा टी। भाई एंगल तो होता ही है, थीटा इज इक्वल टू आप जानते ही हैं ओमेगा टी आ जाएगा, है ना। तो ये हो जाएगा आपका ओमेगा टी, ये बन गया phase. This is phase, this is phase. बात पकड़ में आई, ये हो जाता है फेजर डायग्राम। अब इसी फेजर डायग्राम में आप आई को भी टपका दीजिए, अगर देखिए डायग्राम समझिएगा, ये बाहर वाला जो वेक्टर था ये बड़ा सा थोड़ा, ये हमने ई नॉट बनाया, मतलब ई नॉट लंबाई ये, और इसी में आई का भी जिक्र कर दिया देखिए, क्योंकि ई और आई में ही बहुत काम करना है हमको। तो ये देखिए छोटू जो हैं महाराज, ये आपके आई नॉट हैं, दोनों के एक ही में रिप्रेजेंट कर दिया। बाकी आप समझ गए प्रोजेक्शन वगैरह से दोनों की वैल्यू ऐसे निकाल लेंगे, बड़ी सुंदर बात। अब ये ई नॉट था ओमेगा टी पर, ये देखो, और ये जो हमारे करंट थी वो ओमेगा टी से और ज्यादा एक फाई एंगल बना रही थी। तो आखिर इस करंट का फेज कितना हो गया, phi plus omega T, current का फेज, फेज ऑफ करंट। बात पकड़ लेना, उसके बाद एकदम मक्खन है। कितना हो गया, ओमेगा टी प्लस फाई, ये फेज हो गया। किसका फेज है, करंट का फेज है। और आपसे पूछे कि फेज डिफरेंस कितना है, तो भाई करंट वाले फेज में से वोल्टेज वाला फेज घटा दो, तो साफ साफ दिख रहा ओमेगा वो फाई तो है बस। फेज डिफरेंस कितना है, फेज डिफरेंस बहुत सरल होता भाई, फाई भाई ओमेगा टी प्लस फाई है करंट का, और ई एम एफ का है ओमेगा टी, घटा मारो तो फाई तो मिला। तो ये phi is the phase difference between I और ई, ठीक है। अब यहां पर एक बात और समझ लेते हैं जो हमारी भाषा में इस्तेमाल होने वाली है। यहां पर जो करंट है उसका फेज प्लस फाई है, ज्यादा है इससे, आगे है ना, देखो आई आगे है, ई पीछे है। तो हम ये बोलते हैं कि current is leading by the angle phi with the voltage E, by the voltage E या विद द वोल्टेज वी, जो भी बोले। क्या बोल रहे हैं कि जो करंट है वो फाई एंगल से, फाई फेज से लीड कर रही है वोल्टेज से, तभी तो प्लस फाई है। अगर ऐसा होता कि ई होता यहां ई नॉट और हमारा करंट पीछे होता, इससे पीछे होता, मान लीजिए फाई एंगल पीछे होता, ये फाई होता पीछे, तो यहां पर वैल्यू आ जाती ओमेगा टी माइनस फाई, बात खत्म। वो पीछे हो जाता, उसमें क्या है, जो पीछे हो पीछे घटा दो, जो आगे जोड़ दो। बहुत सिंपल, एकदम मक्खन। ये जानना अति आवश्यक है बेटा, अगर आप ये नहीं जानेंगे तो मजा नहीं आएगा। समझ गए होंगे, मैंने बहुत सरल तरीके से बताने की कोशिश की है। तो इसे बोलते हैं फेजर डायग्राम। ये भी बताया कि इसको रिप्रेजेंट कर देने में ईएमएफ और करंट को इस विधि से पढ़ने में हमारा Alternating Current सरल हो जाता है, इसलिए पढ़ाया जाता है। बात आपने पकड़ ली, फेजर डायग्राम समझ गए, फेजर भी समझ गए, रोटेटिंग वेक्टर, सारी कहानी आपके सामने है। ना समझ में आया हो रोकिए, दोबारा सुन लीजिए, हंड्रेड परसेंट समझ में आएगा। आगे बात करते हैं हम लोग, ठीक है साहब, आगे बात करते हैं phase difference between voltage and current. तो मैंने आपको बताया था, ये पहली इक्वेशन है, E is equal to E naught, कई बुक्स में अलग-अलग तरीके से लिखा होता है, और आई आपको साफ दिख रहा होगा, दोनों में डिफरेंस कितना है, फेज फाई का। मैंने आपको समझा दिया था, phi is the phase difference between voltage and current. अभी जो बात बोली पिछली स्लाइड में, उससे आप बात, बात पकड़ ले गए होंगे। आगे बात करते हैं कुछ और टर्म्स जो आपकी पढ़ाई को बहुत उम्दा तरीके से सरलता में तब्दील कर देंगे। वो क्या है, इंपीडेंस एंड रिएक्टेंस। देखिए जैसे रेजिस्टेंस पढ़ा था ना, कुछ वैसे ही समझ लीजिए। रेजिस्टेंस क्या था? रेजिस्टेंस भाई opposition to the current, current का विरोधी, करंट को कितना विरोध करता है, मोटा मोटा। तो ये, ये, ये भी उसी, उसी फैमिली के हैं, मतलब ये भी करंट का विरोध करेंगे। तो इंपीडेंस और रिएक्टेंस कहते किसे हैं? आओ बच्चों, तो इंपीडेंस किसे कहेंगे? The opposition offered by an electric current, electric circuit to an electric current is called impedance. वही बात हो गई कि इलेक्ट्रिक एसी सर्किट है, वो करंट का जितना अपोज कर रहा है उसी बोलते हैं इंपीडेंस, और इसको डिनोट करते हैं जेड से, और इसकी, इसकी जो यूनिट होती है ओम होती है, तो Z equal to V upon I. और अगर ईएमएस की बात कर रहे हैं तो V upon V naught upon I और आई नॉट भी लिख सकते हैं, या V R M S upon I R M S भी लिख सकते हैं। जेड वही रहेगा, दैट इज कॉल्ड इंपीडेंस। तो घबराना नहीं, क्या होता है सब जानते हैं आप यार, बहुत सरल होता है, थोड़ा ध्यान से प्यार से देखिए, और प्यार से देखेंगे तो भगवान भी अपना आशीर्वाद देता है। रिएक्टेंस की बात करते हैं आगे। अब रिएक्टेंस क्या, वही वही सब जनजाति जाति के हैं। The opposition offered by inductance. अब ये क्या है, वो एसी सर्किट था, अब मान लीजिए इंडक्टेंस या कैपेसिटेंस लगा रखा है आपने, तो वो जो पोजीशन ऑफर करते हैं एसी करंट के अंदर उसे बोल देते हैं आप जो कैपेसिटर ऑफर कर रहा है उसको एक्सी, और जो इंडक्टेंस ऑफर कर रहा है वो एल वाला। कैपेसिटर ऐसा होता है, फोटो आप जानते ही होंगे, प्लस माइनस समझ लीजिए मतलब, और इंडक्टर ऐसे होते हैं, ये एल इसके लिए लिखते हो, बात पकड़ में आ रही है, सी इसके लिए लिखते हो, जान पहचान हो, रजिस्टर तो आप जानते ही हो, महाभारत, ये रेजिस्टेंस। <laughs> बात पकड़ में आ रही होगी, मजा लेते रहिए, पढ़ते रहिए। अब साहब ये जो इसको बोलते हैं, जो एक्सेल वाली कहानी है, इसके लिए एक्सेल और इसके लिए XC, opposition to the current. तो वो एक्सेल होता है ओमेगा एल, इसकी वैल्यू कितनी होगी एक्सेल की, ओमेगा एल के बराबर। और जो एक्सी होता है कैपेसिटी, इसे बोलते हैं इंडक्टिव रिएक्टेंस, इसका नाम है इंडक्टिव रिएक्टेंस, ये देखिए लिखा। फिर ये एक्सी का नाम क्या है, इसे बोलते हैं कैपेसिटिव रिएक्टेंस, और एक्सी की वैल्यू होती है, इधर जगह नहीं है तो मैं लिख देता हूं वन अपॉन ओमेगा सी, ये देखिए लिखिए। अब इतनी बात जान लीजिए, आगे के लिए और सरलता हो जाएगी। आइए बात आगे शुरू करते हैं। AC circuit containing only a resistor. अब जो अगर कोई एसी सर्किट है, एसी सर्किट क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि इसमें सोर्स जो लगाए हुए हो ना, अब देखिए जो आप डायरेक्ट लगाते थे सेल टाइप, सेल में ऐसे बनाते थे, याद है ना, प्लस माइनस, ये डीसी सप्लाई थी, ये डीसी सप्लाई थी। यहां पर क्योंकि ये एसी सप्लाई है तो उसका निशान कुछ ऐसे घुमावदार लहर है ना, क्योंकि ये साइनसोइडली घूमती है, तो इसका जो ये बैटरी तो डीसी थी, ये भाई साहब एसी है, और इसको लिखते हैं क्या, E is equal to E naught sine omega T. ये इसकी प्रवृत्ति है चार्ज एनर्जी सप्लाई करने की, E is equal to E naught sine omega T, ठीक है। अब ये फॉर्मूला हो जाता है E is equal to E sine omega T, और जहां प्योर रेजिस्टिव सर्किट होता है, केवल रेजिस्टेंस, उसमें आई आ जाता है I is equal to I naught sine omega T. अब E and current I are in same phase, इन दोनों में फेज सेम होता है, यानी जिस दिशा में अगर हम वेक्टर बनावें फेजर डायग्राम, जो जिस दिशा में ई है उसी दिशा में आई चलता है इन प्योर रेजिस्टर सर्किट में। तो ये देखिए डायग्राम बनाया, ये बना दिए वेव फॉर्म, लेकिन सारी बात यहां समझेंगे। वेव फॉर्म में देखिए जैसे जैसे ये चल रहा है वैसे वैसे करंट भी चल रहा है, मतलब जब ये पीक हासिल करता है तभी ये करंट भी पीक हासिल करता है, जब ये जीरो होता है ईएमएफ तभी करंट भी जीरो होता है। तो ये बन गया वेव फॉर्म। ये है फेजर डायग्राम, इसे जरूर बनाने को एग्जाम में आ जाता है फेजर डायग्राम जो सीखा था अभी। अब फेजर डायग्राम में क्या बात हुई, ये देखिए एक्स एक्सिस, अब यहां इस दिशा में आपने बना दिया ई नॉट ईएमएफ, आपको सिखाया था, और क्योंकि फेज सेम है फेज डिफरेंस इसका कितना है? शून्य, दोनों में फेज डिफरेंस। तो इसी लाइन में ई नॉट भी बन जाएगा। ये ई नॉट बना दिया और इसकी इंस्टेंटेनियस वैल्यू निकालोगे तो this is I and this is E, वो समझाया ही था। ये फेजर डायग्राम बन गया, खेल खत्म हो गया। कितना सरल है बताओ, कैसे नहीं आएगा? आएगा आएगा आएगा। चलो इसके आगे की बात समझते हैं। तो आ जाते हैं बच्चों प्योर इंडक्टर सर्किट में, यानी सर्किट में केवल इंडक्टर लगा हुआ है, है ना, और इंडक्टेंस कितना है? एल। और ईएमएफ आप जान ही चुके हो, ये ईएमएफ सप्लाई है एसी वाली, ये समझा चुका हूं पिछली बार। इसमें क्या होता है, देखिए मजेदार एक ट्रिक भी बताऊंगा जिससे आपको याद रहेगा, जैसे मैंने खुद याद कर रखा है। <laughs> तो ईएमएफ हो गया, ये जो सप्लाई जो सोर्स है वो कर रहा है, बैटरी तो है नहीं, कोई सोर्स होगा ईएमएफ वाला। और इसमें जो करंट निकलती है, यानी करंट का जो हिसाब किताब रहता है वो पाई बाई टू पीछे होती है ई से। देखिए ओमेगा टी से माइनस पाई बाई टू पीछे है, बात पकड़ पा रहे हैं, omega t minus pi by two. यानी अगर फेजर डायग्राम बनाओगे तो जिस डायरेक्शन में ई बनाओगे उससे पाई बाई टू पीछे आई बनाओगे, तो दोनों सेम फेज में नहीं है यहां पर, ठीक है। अब मैं इसको यह कहता हूं कि EMF leads the current I by the phase angle pi by two. अधिकतर किताबों में बिल्कुल सही बात लिखी होती है, इससे ये दोनों बातें एक ही हैं, समझिएगा। इसमें लिखा करंट लैग्स, करंट पीछे है, लैग मतलब पीछे, current lags behind the applied voltage, ये अप्लाइड वोल्टेज है, behind the applied voltage by an angle pi by two. बिल्कुल सही बात है, सौ परसेंट सही, ये भी सौ परसेंट सही। मैं इसको पकड़ता हूं, क्यों अभी से दिखाता हूं, याद रखने में आसानी होती है, समझ रहे हैं। तो मैं प्योर इंडक्टर सर्किट में ये जो लिखा है कि current lags pi by two by with the applied by an angle pi by two behind, behind रहती है अप्लाइड वोल्टेज से, ठीक है साहब। तो मैंने इसको इस तरह क्यों याद रखा है, क्योंकि मैं ऐसे याद रखता हूं वीएल। वी क्या है? वी फॉर विक्ट्री और एल फॉर लीड, है ना। तो विक्ट्री जो विजेता होता है वो लीड लिए रहता है, आगे रहता है, समझ रहे हैं मेरी बात। अब इसको मैं याद कर चुका हूं, वीएल यानी विक्ट्री वाला लीड करेगा, यानी वोल्टेज लीड करेगा प्योर इंडक्टिंग सर्किट में। इसको पकड़े रहता हूं, जहां जहां आता है वैसा लगाता चला जाता हूं, क्योंकि इसके आगे आप देखेंगे प्योर कैपेसिटिव सर्किट, तो उसमें फिर से कुछ लैग और लीड आ जाएगा, तो उसको मैं कंफ्यूज हो जाता था कि कौन लीड करता है कौन लैग करता है, इसमें गड़बड़ हो जाती थी मुझसे। तो मैंने ट्रिक क्या बना ली, V for victory, L for lead. तो voltage in inductor circuit lead by pi by two, किससे?
आई से, वी और आई की तो जिक्र कर रहे हैं, और हमारा काम, हमारा जीवन आरामदायक हो गया। आपको पसंद आए तो आप पकड़ सकते हैं, ना पसंद आए तो याद रखिए, उसमें कोई दिक्कत की बात नहीं। तो इसलिए मैंने इसको पकड़ा है जिससे मैं ये सिस्टम को कायम रख सकूं। ये इसकी कहानी हो गई साहब। आप देख रहे हैं ईएमएफ है और ईएमएफ देखिए लीड कर रहा है, तो ये पहले ही जीरो यहां पर हो जाता है और करंट नीचे से लैग कर रही है, यहां पे जीरो होती है, यानी पीछे पीछे चलती है पाई बाई टू। जब ये मैक्सिमम आया पाई बाई टू पर तो ये मिनिमम बोली, फिर ये आगे बढ़ गया, ये पीछे चली गई, तो ये करंट इज लैगिंग। ये है वेव फॉर्म, ये वेव फॉर्म है कह लीजिए। और इसका फेजर डायग्राम बाजू बना हुआ, ये है फेजर डायग्राम बेटा, बिल्कुल आराम से समझो। अब जिस दिशा में आपने ई नॉट बनाया है, ये मतलब ई, ई नॉट कह लीजिए, ये फेजर में, उससे आई पीछे होना चाहिए पाई बाई टू। तो देखो अब पाई बाई टू आपने पीछे बना दिया आई नॉट, बात खत्म। और करंट ये जो ईएमएफ था उसका फेज कितना था, ओमेगा टी, तो इसका फेज बना दिया, ये देखिए ओमेगा टी, और ये रही ओमेगा टी से पाई बाई टू पीछे है, तो ये देखिए यहां से ये पाई बाई टू पीछे खींच दिया क्योंकि लैग कर रहा है। पाई बाई टू इसका फेज कितना हो गया, इसमें देखिए आप ओमेगा टी पाई बाई ये omega T minus pi by two इसका फेज लिख दिया आपने। बात पकड़ में आ रही है आपको? तो इस तरीके से आप इसको लीड और लैग की कहानी समझ सकते हैं। बात पकड़ लिए होंगे। तो आगे चलते हैं प्योर कैपेसिटिव सर्किट पे। देखिए ये हो गया हमारा इंडक्टिव रिएक्टेंस की पहले बात कर लेते हैं। तो देखिए it is a measure, inductive reactance आपको दिखाया था ना, जिसे आप एक्सएल बोल रहे थे, तो it is the measure of the effective resistance और opposition offered by the inductor to the flow of alternating current through it, यानी Alternating Current का विरोध अपोजिशन करेगा। तो एक्सएल की वैल्यू होती है ओमेगा एल, और ये वैल्यू ओमेगा को टू पाई एफ लिखते हैं तो टू पाई एफ एल हो जाएगा, याद रखिए। अब एसी के लिए XL is proportional to F, XL F के देखिए ना यहां पर इस वाले से देखिए, यहां से XL is proportional to F, कहां के लिए, एसी के लिए, यानी एसी में जितनी ज्यादा फ्रीक्वेंसी बढ़ाएंगे उसका अपोजिशन टू द करंट उतना ही ज्यादा बढ़ जाएगा। बात पकड़ में आती है। अब मैं बात करूं डीसी के लिए, डायरेक्ट करंट के लिए, तो डायरेक्ट करंट में फ्रीक्वेंसी कितनी होती है, फ्रीक्वेंसी होती है जीरो, वो तो सीधी करंट होती है ना, घूमती फिरती कहां डीसी करंट। उस समय एक्सएल कितना हो जाएगा, जीरो, क्योंकि फ्रीक्वेंसी यहां जीरो डाल दो, तो ये एक्सएल कितना हो जाएगा डीसी करंट के लिए जीरो, बात खत्म। अब I R M S निकालना हो तो लिख सकते हो I naught upon root two या E naught upon omega L root two, और इसको E R M S upon omega L, और ये वैल्यू हो गई E R M S upon XL. तो ये जो फॉर्मूला है बेटा, इसको याद रखना, ये बहुत जगह इस्तेमाल होगा आपका, पकड़ के रखिएगा। I R M S equal to E R M S upon XL, बहुत सिंपल सा फॉर्मेट है। V is equal to I R जैसे ही है भाई। V is equal to I R में क्या लिखते थे, आई को लिखते थे V upon are. यहां भी तो देखो आई जो I R M S लिखा हुआ है उसी तरीके से कोई भी चीज नहीं, V है ईएमएफ तो E R M S upon R, R की जगह ये एक्सएल आ गया है, अपोजिशन टू द करंट। बात खत्म हो जाती है बच्चों, बहुत आसानी से कर सकते हैं। अब आते हैं हम लोग कैपेसिटर पे, प्योर कैपेसिटर पे। अब प्योर कैपेसिटर पे देखिए, अब वहां पर हमने याद कर रखा था कि वोल्टेज लीड करता था करंट को, यहां वोल्टेज, इसका मतलब वोल्टेज लैग करेगा करंट को। तो देखिए लैग करने का मतलब है करंट की वैल्यू, ये तो E is equal to E naught omega T ही है। अब ये पीछे है पाई बाई टू से, तो इसको हमें आगे करना पड़ेगा ना, क्योंकि इसमें omega T minus pi by two तो लिख नहीं रहे हैं। तो ये देखिए ये पीछे है करंट से, तो ये वीएल वाली कहानी थी इंडक्टेंस के लिए। कैपेसिटर में इसका उल्टा, वोल्टेज हमेशा लैग करता है पाई बाई टू से करंट से। तो ये यहां पर आ जाती है I equal to I naught का cos omega T, या ये फॉर्मूला पकड़ के रखें I naught sine omega T plus phi, और ये आप जान ही रहे हैं प्योर कैपेसिटर सर्किट में। तो करंट लीड्स द वोल्टेज, यहां पे लिखिए करंट लीड्स द वोल्टेज, या बोलिए voltage lags behind the current in the phase by pi by two radian. तो by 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 pi by two radian से करंट हमारी लीड करती है, वोल्टेज लैग करता है। समझ गए फेजर डायग्राम अब आप समझ चुके हैं बड़े अच्छे तरीके से। तो ये देखिए, ये यहां पर, ये यहां पर देखिए तो ये ई चल रहा है और यहां पे करंट चल रही है। तो करंट कैसी दिख रही है, पाई बाई टू तेज चल रही है। ये पहुंचा था यहां पाई बाई टू पे मैक्सिमम, और यहां ये पहले ही पाई बाई टू पहले ही मैक्सिमम अचीव कर चुकी थी। ये वेवफॉर्म और ये है साहब फेजर डायग्राम। तो फेजर डायग्राम में आपने देखा क्योंकि करंट को लीड करना है तो जहां पर ई बनाया है उससे पाई बाई टू आगे आई नॉट बना दो, या जहां पे आई नॉट बनाया है उससे पीछे पाई बाई टू आपको ये बना दो। ये कहानी आपकी बन गई। देखिए फेजर डायग्राम बिल्कुल सरल सी बात है, कोई टेंशन की आवश्यकता नहीं है आपको। आगे चलते कैपेसिटिव रिएक्टेंस, अब बात करते हैं एक्सी की, कैपेसिटिव रिएक्टेंस की। तो one upon omega C is the effective, one upon omega C is the effective resistance और opposition offered by the capacitor to the flow of AC. वही वाली बात, AC through it it is called capacitive reactance. यानी जैसे रेजिस्टेंस था ना, तो एसी सर्किट में जब प्योर कैपेसिटर लगाते हो तो अपोजिशन एक्सी मिलता है। इसकी वैल्यू होती है वन अपॉन ओमेगा सी, यानी वन अपॉन ओमेगा की जगह टू पाई एफ पुट कर दो, बात खत्म। अब यहां भी आपने देखा कि जो एक्सी है वो फ्रीक्वेंसी के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, यानी फ्रीक्वेंसी जितनी बढ़ाएंगे अपोजिशन टू द करंट उतना घटेगा। इंडक्टेंस में बढ़ रहा था एक्सएल, यहां एक्सी घट रहा है, ठीक है। और डीसी के लिए बात करें, फ्रीक्वेंसी होती है जीरो, उस समय आप बात एक्सी की वैल्यू हो जाएगी इंफिनिटी। यानी आप सोचिए समझिए, अगर ये कैपेसिटर है इसके अंदर डीसी भेजे हो तो डीसी भेजे हो तो फ्रीक्वेंसी जीरो है और एक्सी इनफाइनाइट यानी opposition to the current infinite है, यानी डीसी जा ही नहीं पाएगी आगे, इतने भारी मात्रा में अपोजिशन है तो DC will not flow in capacitors, cross करके नहीं जाएगी, चार्ज करके रुक जाएगी। आप भेजेंगे चार्ज हो जाएगा यहां पर और उसके बाद खत्म, आगे करंट नहीं जाएगी डीसी, लेकिन एसी जाएगी जैसे जैसे फ्रीक्वेंसी बढ़ाते जाओगे। अगर आपने कैपेसिटर लगाया है और यहां पर एसी आ रही है, एसी सपोज एसी भेजे हुए, तो एसी निकल जाएगी, क्योंकि एसी में आप जानते हो कि अपोजिशन तक टू the current मिलेगा लेकिन एसी फ्लो कर जाएगी, ठीक है, क्योंकि उसके लिए इनफाइनाइट नहीं है एक्सी। आगे बात करते हैं, अब आता है AC circuit with resistance and inductance. अब जोड़े बनने शुरू हो जाते हैं कि भाई अगर हम आर और एल को एक साथ लगा दें तो क्या होगा? कुछ भी नहीं होगा, मतलब इतना सरल होगा, आर अपना खेल खेलेगा, एल अपना खेल खेलेगा, दोनों का फेजर डायग्राम एक साथ बना देना, रिजल्ट हाथ में आ जाएगा। देख लीजिए कितने सुंदर तरीके से। अब देखिए इस डायग्राम को समझ लो पहले तो, जो सोर्स लगाया हो वो तो है E is equal to E naught sine omega T, यहां पर रेजिस्टेंस है तो आपने रेजिस्टेंस में दोनों ही आई और वी सेम फेज में होता है, तो देखिए दोनों का एरो बना दिया आई और वी एक ही डायरेक्शन में, वी आर और आई। अब यहां ये इंडक्टेंस वाले में, इंडक्टर सर्किट में आपको बताया था V for victory, L for lead, है ना, तो वी एल लीड करता है पाई बाई टू से, यानी जो करंट का डायरेक्शन है उससे लीड कर रहा है। मक्खन की तरह काम हो गया, खेल ही खत्म हो गया भाई साहब का। कैसे खेल खत्म हो गया? ये तो हमने पहले ही लिख रखा था, ये तो सोर्स था, कुछ कर ही नहीं सकते हो, जो सोर्स लगाया हो लगाया हो, बात खत्म। अब आ जाओ फेजर डायग्राम के ऊपर। इस डायग्राम में, इस डायग्राम में देखिए मैंने यहां बना दिया आई, कहीं से शुरू करो, ये बनाया आई। अब जब आई बना दोगे तो आई के डायरेक्शन में वी आर बनाना पड़ेगा क्योंकि दोनों सेम फेज में है। तो ये देखिए यहां पर हमने आई के साथ वी आर भी बना दिया, वी आर आई, ये है आई और ये है इसी डायरेक्शन में वी आर, वेक्टर की तरह दिखा रहे हैं। और जो वी एल है वो पाई बाई टू आगे है करंट से, तो पाई बाई टू आगे, यहां से पाई बाई टू आगे बढ़े और ये साहब आपने बना दिया वी एल। देख पा रहे हो ना बच्चों, ये आगे है, हमें नॉलेज हो गई जो हमने पढ़ाई की थी। अब उस बेसिस पर अब ये जो इन दोनों के जो वी हैं वो वी एक फेज में नहीं है, वी आर इधर है और वी एल 90 डिग्री पे है उससे, तो दोनों का जो एडिशन होता है वो वेक्टर लॉ से होता है, वेक्टर से जोड़ते हैं। तो आप परपेंडिकुलर वेक्टर्स है तो इसको जोड़ने का तरीका क्या हो जाएगा, ये देखिए जोड़ने का तरीका ये लिखा हुआ है, जिस डायरेक्शन we है उसी डायरेक्शन में एक्सएल और एक्ससी होते हैं। तो यहां पर अगर आप जोड़ेंगे ई को तो लिख देंगे ये ई, ये हो जाएगा E is equal to कुछ ऐसे लिखना चाहें अगर आप तो E V L square plus क्या लिखना चाहिए, वी आर स्क्वायर, कुछ ऐसे समझिए इसकी वैल्यू। बात समझ रहे हैं ना। अब ये वी एल के डायरेक्शन में ही, इधर देखिए वी एल की डायरेक्शन में ही अपोजिशन मिल रहा है आपको, तो अपोजिशन का डायरेक्शन एक्सएल इधर ही है वीएल की डायरेक्शन में, और आर तो इधर ही है अपना, जिस डायरेक्शन में वोल्टेज था, वोल्टेज की डायरेक्शन में पोजीशन मिलेगा। तो एक्सएल और यहां पर आर दोनों के बीच में 90 डिग्री है, तो इंपीडेंस क्या रहा, यानी opposition to current Z is equal to under root R square, ये आर स्क्वायर प्लस वेक्टोरली जोड़ा है वीएल स्क्वायर तो एक्सएल स्क्वायर। अब इन दोनों को जोड़ दो, आर स्क्वायर प्लस ओमेगा, ये एक्सएल की वैल्यू हम जानते थे, यहां पर कहां गई एक्सएल की वैल्यू जानते थे जो कि थी ओमेगा एल के बराबर वैल्यू पुट कर दी, ये आ गया इंपिडेंस। ये जोड़ने का तरीका आप समझ गए, ये बात पकड़ के रखना जो मैं बता रहा हूं। वेक्टोरली जोड़ा, जिस डायरेक्शन में वी था उसी डायरेक्शन में उसका पोजीशन टू करंट है, तो एक्सएल और आर पकड़ के जोड़ मारा आपने, काम खत्म हो गया। आई नॉट की वैल्यू निकालनी हो मैक्सिमम तो E naught upon total Z, ये क्या है, ई नॉट अपॉन जेड है, इसमें कौन सी बड़ी बात है, जेड नीचे से ठोक दो और ई नॉट ऊपर से, बात खत्म हो गई, बहुत सरल। आगे देखिए phase angle between the resultant voltage and current. अब ये जो आपने वेक्टोरली जोड़ा है, ये इस पूरे सर्किट में जो ई चलेगा वो आई से कितना फेज एंगल का डिफरेंस रखेगा। भाई ये दोनों मिल गए ना, जोड़ी बना ली, तो इन जोड़ी का टोटल असर क्या है, तो टोटल असर है ये, ये ई, ये ई इज द टोटल असर। बात पकड़ पा रहे हो ना, इस ई को ऐसे मत, इसको ई ना समझ लेना, ये तो अप्लाइड वोल्टेज था, मैं इस ये रिजल्टेंट वोल्टेज की बात की जा रही है, इस ई की बात जो कि ऐसे ही निकल के आएगा, तो ये अप्लाइड वोल्टेज के बराबर ही होगा, क्योंकि जो सप्लाई दी जा रही है उसी के बराबर आना चाहिए, ये भी बात ट्रू है। तो ये ई और ये ई सेम ही हो जाएंगे, क्योंकि दोनों जो एनर्जी दी गई वो एनर्जी मिली। तो ई की वैल्यू कितनी हो जाएगी, वेक्टोरली आप जोड़ देंगे तो ई की वैल्यू निकल आएगी। तो है कहां, कितना फेज एंगल पर है, ये ट्रायंगल देख लो आप, तो ट्रायंगल में ये तो रहा बेस और ये रहा परपेंडिकुलर, देख पा रहे हैं आप। अब देखिए V naught L upon V naught R, तो ये जो था परपेंडिकुलर ये तो वी एल के बराबर था, तो इसे लिख दो वी एल, ये और ये बराबर, और साथ में ये कितना था, दिस इज वी आर, तो perpendicular upon base is equal to tan phi, तो tan phi is equal to perpendicular V naught L upon V naught R, और ये जो वैल्यू हो गई वो कितनी हो गई आप जान ही पा रहे हैं। तो ये वैल्यू हो जाती है I naught XL upon I naught R, और ये omega L upon R, ये वैल्यू आपकी मिल गई टेन फाइव के बराबर। अब टेन फाइव में ये याद रखना, यानी फाइव कहीं निकालना हो तो tan inverse omega L upon R लिख दोगे तो आपका जो इफेक्टिव ई है पूरे सर्किट का वो आई से कितना आगे चल रहा है, आपको दिख रहा है कि आगे चल रहा है साहब। ये, ये देखिए, ये इस तरीके से बात हो जाएगी। आई की जो वैल्यू होगी वो क्या है, लैग करती है इसमें, ई लीड कर रहा है, ई आगे है देखो, ई इज लीडिंग या आई इज लैगिंग। तो आई के फॉर्म में लिखोगे तो I is equal to I naught sine omega T, जो इसका फाई था, जो इसका ओमेगा था उससे पीछे, क्योंकि आई पीछे, ओमेगा टी माइनस फाई। बात पकड़ में आपके देखिए आ गई। इस तरीके से आपको लेके चलना है कि ये जो प्योर हमारा रेजिस्टेंस और इंडक्टेंस सर्किट है। अच्छा, यहां भी लॉजिक बड़ा अच्छा काम करता है, देखिए जो वीएल वाला है, क्योंकि जो वीएल आपने लगाया था कॉम्बिनेशन में भी, इस कॉम्बिनेशन में वीएल है भारी, तो वोल्टेज यहां भी लीड कर रहा है। ये देखिए पाई बाई टू से नहीं कर रहा है, अलग बात है, लेकिन फाई से तो लीड कर रहा है। तो मान लीजिए कोई डिवाइस आपने ऐसी लगाई है जिसमें वोल्टेज इज लीडिंग, आई से वोल्टेज लीड कर रहा है, तो वो कैसा नेचर शो करेगा आपको, inductive dominance, inductive circuit show करेगा। समझेंगे आगे हम लोग। तो वीएल का बड़ा फायदा है, जहां जहां वीएल आपको दिखाई पड़ रहा है और डोमिनेट कर रहा है, जैसे वीएल और आर, इस केस में तो वीएल वीएल डोमिनेट कर रहा है। अभी तीनों एलसीआर पढ़ेंगे तो वहां भी समझेंगे। तो, तो यहां से हम समझ पाते हैं कि voltage is leading by phi angle और current is lagging by phi angle. बात पकड़ में आई होगी, बिल्कुल डिटेल में आपको अच्छे से बता दिया है। AC circuit with resistance capacitance, अब आपने कैपेसिटेंस और रेजिस्टेंस दोनों लगा दिया। अब हम जान रहे थे कि इंडक्टेंस में वोल्टेज लीड करता है तो उसमें लैग करेगा, तो ये देखिए करंट से ये पीछे चला गया पाई बाई टू, और ये दोनों तो एक ही डायरेक्शन में थे। इसका फेजर डायग्राम बना लो, ये हो गई आपकी ये ईएमएफ की सप्लाई। और अगर मैं ये डायग्राम बनाने की कोशिश करूं तो मैं बना लेता हूं एक डायरेक्शन में आई और वी आर एक डायरेक्शन बना लीजिए, और वी वी यहां पे पोस्ट कर दिया है। तो देखिए वी आर का डायरेक्शन आई और वी आर ये बना रखा है, this is I and this is V R, ठीक। अब यहां वी आर और आई एक डायरेक्शन में थे और इस आई से ये पाई बाई टू पीछे था, तो इससे पाई बाई टू पीछे चला गया वीसी, ये देख पा रहे होंगे आप, वीसी पीछे चला गया। इन दोनों का नेट रिजल्टेंट ई इधर निकल के आ जाएगा कहीं एंगल पे, वही चीज लिख दी गई है। तो देखिए अगर मैं z की बात करूं तो X C square plus R square यानी R square plus X C की वैल्यू होती है वन अपॉन ओमेगा सी, जो देखी थी वो वैल्यू यहां पुट कर दी है। चाहो तो I naught equal to E naught upon R square plus X C square लिख सकते हो, बात समझ में आई। और टेन फाइव की बात करोगे तो अगेन टेन फाइव निकालने का तरीका वही, ये देखिए फाइव एंगल यहां कहीं दिख रहा है आपको, तो आ जाएगा V naught C upon V naught R.
बहुत आराम से। देखिए वी वी नॉट सी ये है, ये हो गई वी नॉट सी और वी नॉट आर करके लगा दो, बात खत्म हो जाती है। बिल्कुल भी आसानी से निकलने वाला है। और ये वैल्यू हो जाती है I upon omega C upon R, इससे आप फाई निकाल सकते हो बिल्कुल आसानी से। अब इसका जो इंस्टेंटेनियस करंट है, यानी इसका जो नेट रिजल्ट मिलेगा, वो नेट रिजल्ट कैसा मिल रहा है, करंट देखिए लीड कर रही है। ये जो करंट थी आई, ये जो नेट हमारा ईएमएफ निकला है इससे फाई एंगल आगे है, तो करंट इज लीडिंग। तो वीएल का उल्टा कर दीजिए, कैपेसिटर में वोल्टेज लीड करता है, इसमें करंट लीड करती है, प्लस आ गया ओमेगा टी प्लस फाई, याद रखने में भी आसानी हो गई। इस तरीके से फेजर डायग्राम का यूज कीजिए, बनाते चले जाइए साहब। अब एक छोटा सा सवाल आ जाता है और इसी सवाल का मैं जिक्र कर रहा था, इससे आपको आइडिया मिलेगा कि आखिर हमको, अ, वी और एल को एज ए वेक्टर क्वांटिटी क्यों ट्रीट करना पड़ा, सीधे सीधे क्यों नहीं जोड़ पाते। ये देखिए बड़े मजेदार सवाल था, इसलिए लिया है आपके लिए। ए रजिस्टर, पहले तो सवाल देखते हैं। A resistor of 100 ohm, resistor हो गया 100 ओम का, लिख लो थोड़ा, बाकी सवाल का सोल्यूशन पीछे गच्चे से दिखा देंगे। एंड कैपेसिटर इतना माइक्रोफैरेड, 100 अपॉन पाई माइक्रोफैरेड का है capacitor, are connected in series, series में कनेक्टेड है, इस तरीके से कनेक्टेड है साहब, सीरीज में कनेक्शन की बात की गई है, अगर ऐसे कनेक्टेड हो गए। टू ए 220 वोल्ट 50 हर्ट्ज सप्लाई, 220 वोल्ट और 50 हर्ट्ज की इसकी फ्रीक्वेंसी है, AC supply. Calculate the current in the circuit, current in the circuit निकालनी है कि करंट इन द सर्किट क्या होगी, आइए देखते हैं। और सेकंड वाला है calculate the RMS voltage, RMS voltage across the resistor and the capacitor. Do you find the algebraic sum of these voltage, यानी इस पे जो मिल रहा होगा वी आर, आरएमएस की बात करें, और इस पे जो मिल रहा होगा आरएमएस की बात करें कैपेसिटर, इन दोनों को जोड़ोगे तो क्या ये 220 वोल्ट के बराबर आएगा या उससे ज्यादा आएगा? Voltage more than the source voltage, यानी आप जोड़ोगे तो इससे ज्यादा आएगा। तो ये जो डायलमा है या ये जो पैराडॉक्स है ये क्यों हो रही है, उसको कैसे रिजॉल्व करेंगे? भाई एनर्जी देने वाले के बराबर एनर्जी लेने वाला हो, बराबर होना चाहिए। देखते हैं इसको और तरीके से पकड़ते हैं। तो कैपेसिटिव रिएक्टेंस की बात करें अगर हम लोग, क्योंकि पहले में बोला है calculate the current in circuit, उसके लिए हमें ई आर एम एस पकड़नी है इसकी। भाई आई निकालना है अगर हमको, I R M S निकालना है, समझो मेरी बात, तो आप क्या लिखोगे, E R M S upon resistance या impedance of the circuit AC के लिए। तो आपको Z पता होना चाहिए पहले, तो Z के लिए कैपेसिटिव रिएक्टेंस निकाला, क्योंकि भाई इसके लिए तो XC काम करता है, इसके लिए R काम करता है। तो XC की वैल्यू वन अपॉन ओमेगा सी होती है, one upon two pi F C, सारी वैल्यूज दे रखी थी वन अपॉन टू पाई, और फ्रीक्वेंसी दे रखी है 50 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी है, देखो यहां पर, तो एफ दे रखा है 50, और सी की वैल्यू दे रखी है हंड्रेड अपॉन पाई, माइक्रोफैरेड में था, फैरेड में चेंज कर लिया, हंड्रेड ओम आ गया। तो हंड्रेड ओम क्या आया है, एक्सी आया है। अब आपने निकाला आर, आर दे रखा था सीधे सौ ओम, तो जेड कितना हो गया, तो जेड की वैल्यू आपको बेटा पहले से पता है कि ऐसे निकालते हो इसके अंदर, ये सब सीख चुके हो अंडर रूट रख के, तो अंडर रूट रख के सौ प्लस सौ का स्क्वायर कर दिया, हंड्रेड रूट टू आ गया, यानी ये जेड पता चल चुका है। अगर जेड पता चल चुका है तो I R M S equal to E R M S upon Z. अब यहां पर जो ई आर एम एस जब ये सप्लाई लगाते हैं और वोल्टेज देते हैं तो ई आर एम एस ही देते हैं बेटा, तो ई आर एम एस दो सौ बीस वोल्ट है, पकड़ पा रहे हैं, ये जो सोर्स लगाएंगे जब भी वैल्यू दी जाती है उसको ई आर एम एस ही ट्रीट करते हैं। तो ई आर एम एस दो सौ बीस वोल्ट है और जेड की वैल्यू सौ रूट टू, ये देखिए डाल दी और आंसर आ गया one point six ampere. Very important question for you. तो इस सर्किट में करंट कितनी होगी, वन पॉइंट फाइव सिक्स एम्पियर की। ये बात हम निकाल चुके हैं, इंपॉर्टेंट सवाल है, है बहुत सरल, देख पाए आप। आगे की चर्चा करते हैं, calculate the RMS voltage across R and this one. तो वोल्टेज अक्रॉस रजिस्टर हमने कैलकुलेशन किया, तो इसमें लिखोगे V R is equal to I R M S into R, V is equal to I R लगाओगे ना, तो I R M S into R इसके लिए, तो I R M S निकाल चुके वन पॉइंट सिक्स एम्पियर और रेजिस्टेंस है सौ, तो वन एक सौ छप्पन वोल्ट आ गया, देखिए वन फिफ्टी सिक्स वोल्ट। अब हमने सी के लिए निकाला, तो सी के लिए भी कैसे निकालोगे voltage, VC equal to I R M S into volt निकालो वीसी, तो इसकी वैल्यू हो गई एक सौ छप्पन वोल्ट, इसकी भी हो गई बेटा, देखो सौ वोल्ट निकल के आ रही है। यहां पे निकालने की कोशिश करोगे अगर वोल्टेज, तो आप लिखोगे वी आर एम एस और साथ में लिख दोगे I R M S I R into X C, ये वैल्यू डालोगे V equal to I R के लिए। तो I R M S लिखी वन पॉइंट सिक्स है, one point five six I R M S, और एक्स सी हमने निकाल रखी थी, कहां गई, सौ रूट टू करके, कहां गई, ओहो कहां गए, हंड्रेड ओम, ये सौ निकाल रखा था, देख रहे हो ना, ये this is XC hundred, तो हंड्रेड की वैल्यू पुट कर दी, ये यहां पर एक्ससी लिखा होना चाहिए, तो एक सौ छप्पन वोल्ट आ गया, एक सौ छप्पन वोल्ट आ गया, यानी हमारा जो वी आर है वो एक सौ छप्पन वोल्ट है, देखो बेटा, और वीसी जो है, ये आरएमएस वैल्यू की बात कर रहा हूं दोनों, ये कितनी है, एक सौ छप्पन वोल्ट। अब दोनों को अगर ऐड कर दो बेटा तो ये कितना आ गया, तीन सौ बारह। समझना, तीन सौ बारह इन दोनों का वोल्टेज का सम है और देने वाला खिलाड़ी दो सौ बीस है, यानी जो सोर्स है वो सप्लाई कर रहा है दो सौ बीस वोल्ट और आपको यहां पर वैल्यू निकल रही है तीन सौ बारह वोल्ट। ये कैसे हो सकता है? जितनी एनर्जी दी उससे ज्यादा एनर्जी कैसे मिल सकती है भाई? यही एक पैराडॉक्स है, यही डायलेमा है। इसी वजह जब प्रैक्टिकली ये चीज देखी गई तो सोचा गया कि इसको सीधे एल्जेब्रिकली नहीं जोड़ सकते हैं हम लोग, जोड़ेंगे तो गड़बड़ हो जाएगी, देखिए सही नहीं आ रहा है, इसलिए हमको इसमें वेक्टर वाला फंडा लगाना पड़ गया। और वेक्टर वाला जो फंडा आपने लगाया तो देखिए वी आर एम एस बात करोगे अब यहां पर, तो वी आर एम एस की जब बात करोगे और इसको वेक्टोरली आपने जोड़ के देखा V R square plus V C square, और अब वैल्यू रखी 156 का स्क्वायर प्लस 156 का स्क्वायर, ये जो इधर आई थी वैल्यू, तब आपने कितनी देखी कि 220 वोल्ट आंसर आ रहा है। बात, बात समझ में आ रही है? तो इस वजह से आपको वेक्टर वाला ट्रीटमेंट करना मजबूरी बन गया, क्योंकि ये चीज तो सिस्टम में बैठ ही नहीं रही है। देने वाला एनर्जी सोर्स कुछ दे रहा है और निकल कुछ रहा है। आप समझ पाएंगे उम्मीद करते हैं। This is the logic behind कि हमको क्यों फेजर डायग्राम वाली बात या वेक्टर ट्रीटमेंट करना पड़ा इसमें, क्योंकि प्रैक्टिकली जो दिखता है असल में तो वही है। अब थ्योरी तो उसके बाद आप समझते क्यों हुआ होगा ऐसा, तो ये लॉजिक इसमें क्लियर होता है। चलते हैं आगे की बात करते हैं। अब बच्चों आ जाते हैं हम लोग एलसीआर सर्किट पे। देखिए एलसीआर सर्किट पे पहुंचने से पहले कितनी, कितने स्टेप चलने पड़े, सीधे एलसीआर आएंगे तो समझ में नहीं आएगा। अब कुछ नहीं है एलसीआर सीरीज सर्किट में, देखिए अब एल भी लगा है, यहां पर एल भी लगा या आर भी लगा या सी भी लगा। अब आप आराम से कंफर्टेबली इसको संभाल सकते हैं। क्यों? क्योंकि आप जानते हैं कि करंट की ही डायरेक्ट फेज में आर होने वाला है। बहुत बढ़िया। वीएल की कहानी बताई थी, विक्ट्री लीड, तो वीएल करता है लीड, तो इंडक्टर में आई से लीड कर रहा है वीएल और इसी का पलट आई से लैग कर रहा है वीसी। हम इसके डायग्राम को समझ चुके, तीनों को एक में मिक्स कर देना है, बात खत्म हो गई। देखिए यहां मिक्सिंग करेंगे फेजर डायग्राम में, ये है फेजर डायग्राम, ये E is equal to E naught sine omega T है। अब यहां पर एक बना लिया हमने आई और इसी डायरेक्शन में वी आर, तो इसी डायरेक्शन में बन गया वी आर. अब वीएल कर रहा है लीड आई से, तो ये इससे लीड कर रहा है, ये बन गया VL. This is VL, vector की तरह ट्रीटमेंट। अब दूसरे में वीसी आई से पाई बाई टू लैग कर रहा है, तो आई से पाई बाई टू पीछे हमने बना दिया वीसी, बन गया। अब देखिए ये वीएल और वीसी एक दूसरे से अपोजिट डायरेक्शन में है, ये पाई बाई टू आगे था, पाई बाई टू पीछे है, तो इसमें से एक दूसरे के अपोजिट में है तो घट जाएंगे एक दूसरे में। तो घटने में तीन चीजें हो सकती हैं, अभी समझेंगे स्पेशल केसेस, कि वीएल वीसी से बड़ा हो तो वीएल माइनस वीसी, भाई घटेगा तो वीएल बड़ा है तो वीएल माइनस वीसी इस डायरेक्शन में आएगा, जो इस केस में कंसीडर किया गया है। लेकिन ऐसा भी हो सकता है कि वीसी बड़ा हो नीचे वीएल से, तो इसका टोटल इफेक्ट नीचे आएगा।
और ऐसा भी हो सकता है कि वीएल और वीसी दोनों बराबर हों तो दोनों पुच्चू जीरो हो जाएंगे, एक दूसरे का पोजीशन कर रहे, कट्टम काट खेल रहे हैं, निपट जाएंगे। ठीक है, अब इसको इस डायग्राम को समझते हुए जब हम आगे बढ़ रहे हैं तो इसमें हमने कंसीडर किया है कि वीएल इज, कहीं लिखा है? नहीं लिखा, तो VL is greater than VC, इस वजह से वीएल में से वीसी घटा, तो यहां पर देखिए लिखा है वीएल माइनस वीसी, यानी ये जो, ये जो वेक्टर है, ये जो एरो दिख रहा है, ये क्या है? वीएल माइनस वीसी। अब ये जो नेट रिजल्ट है इसका वीआर से वेक्टर, वेक्टर रिजल्ट निकाल लो, तो ये दोनों तो परपेंडिकुलर हैं और इनका रिजल्ट कैसे निकलेगा साहब? ऐसे निकलेगा भाई, z की डायरेक्शन तो ऐसे ही होती है, आप समझ ही पा रहे हैं, जोड़ घटा दीजिए इसको आप, तो ये R square plus XL minus XC, ये एक्सएल माइनस एक्सी की कहानी, जिस डायरेक्शन में वोल्टेज उसी डायरेक्शन में उसका अपोजिशन टू द करंट, तो ये एक्सएल माइनस एक्सी और ये परपेंडिकुलर था तो एक्सएल माइनस एक्सी का स्क्वायर प्लस आर स्क्वायर, ये फॉर्मूला बन गया। आर स्क्वायर जानते हैं, एक्सएल ओमेगा एल जानते हैं, पढ़ चुके हैं, एक्सी आप जानते हैं वन अपॉन ओमेगा सी। ये जेड की कहानी आ गई और ई की कहानी आप समझ गए, इन दोनों का रिजल्टेंट ई भी मिला लेंगे, इसी को जोड़ दीजिए, वी एल माइनस वी सी का whole square plus V square is equal to E square Pythagoras से। तो यहां पर अगर आप ई नॉट आई नॉट लिखना चाहें तो ई नॉट अपॉन जेड और जेड की वैल्यू ये लिख दीजिए, बात खत्म हो गई। अब देखिए ये, अ, LCR circuit which opposes or impedes the flow of current through it and it is called impedance, it is denoted by Z. ये Z क्या होता है ये मैं समझा चुका हूं पहले ही आपको, तो कोई बात इसमें पड़ती नहीं है। अब यहां एक्सएल, इसको एक ट्रायंगल इंपीडेंस ट्रायंगल बोलते हैं, ये जो रेजिस्टेंस वाला चक्कर समझने के लिए, तो कुछ इसमें है थोड़ी बच्चों। ये देखिए आर बना दीजिए, आर, ये वाला आर, ये आर था ना इस डायरेक्शन में, इस आर में एक्सएल माइनस एक्सी परपेंडिकुलर है, ये बना दिया XL minus XC perpendicular. Phi किसके बीच था? रिजल्टेंट के बीच फाई है, ये इसका ई की डायरेक्शन में जेड मिल गया, ये फाई है। अब यहां से अगर कहीं पर आपको टेन फाई निकालना हो तो XL minus XC upon R लिख देंगे, यानी अगले स्लाइड में होगा, फिर भी मैं एक बार लिख देता हूं, टेन फाई निकालना हो तो XL minus XC upon R आ जाएगा, आर आ जाएगा। ये टेन फाई का मतलब क्या है कि इसका जो इफेक्टिव रेजिस्टेंस है वो करंट से कितना फाई डिस्टेंस पर है, फाई फेज डिफरेंस पर है, फाई लीड कर रहा है कब? जब हमारा वीएल वीसी से बड़ा है। वीएल अगर बड़ा होगा तो लीड करने लगेगा ईएमएफ करंट से। ठीक है, इतनी बात पकड़ पाए होंगे, आगे समझते हैं। अब स्पेशल केसेस, ये कहानी, ये कहानी वीएल माइनस वीसी ये सब बनी थी, पीछे वाला डायग्राम है। अब स्पेशल केसेस जो मैंने आपको बताए, अब ये मैंने आपको लिखा, लिख के दिखाया था, उसी में कॉज भी लगा सकते हैं। देखिए अब दिखा दूं, कोई घबराना नहीं बच्चों, एकदम, एकदम बहुत आसान होता भाई। तो टेन फाइव लिख दिया परपेंडिकुलर अपॉन बेस, और इसी में अगर कहीं आप कॉस फाइव लिखना चाहो, क्या है बताओ, Base upon hypo, base is R and hypo is Z. ये कॉस फाई और टेन फाई एक ही चीज तो है, तो टेंथ क्लास से पढ़ते आ रहे ट्रिग्नोमेट्री, कौन सी बड़ी चीज है, वही चीज यहाँ लिख दी है बच्चों। तो कुछ ऐसा है नहीं जो आपकी समझ में ना आए, बिल्कुल मक्खन की तरह समझ में आएगा। स्पेशल केसेस, अब पहले केस में बोला था कि VL is greater than VC, तो ये समझ के रखिए कि जब एक्सएल बराबर बड़ा होता है एक्सी से तो ये आएगा, ये होगा तो ये होगा। इस केस की चर्चा कर चुके हैं, अभी जो सीखा है वही केस, यही केस है कि हमारा ये जो वीएल है ये बड़ा है वीसी से, तो नेट रिजल्टेंट इधर आया था, तो tan phi XL minus XC upon R या cos phi R upon Z निकल के आ गया। और इसमें रिजल्टेंट आई कितना आएगा, तो आप देख पा रहे हैं कि ईएमएफ लीड कर रहा है, है ना, आई इधर है और ये फाई लीड कर रहा है, यानी आई लैग कर रहा है। तो अगर ईएमएफ को लिखा जाता है E naught sine omega T, तो इससे पीछे करना होगा आई को, तो ओमेगा टी में फाई घटा मारा है। देखो बात पकड़ पाए ना, क्योंकि आई तो पीछे था, देखो पीछे, तो I is equal to I naught sine omega T minus phi, ये हो गया इसकी नेट कहानी। एलसीआर सीरीज सर्किट जिसमें डोमिनेंस किसका है, डोमिनेंस हमारा एक्सएल का है या वीएल का है, वीएल बड़ा है ना, अगर डोमिनेट कर रहा है वीएल तो हमारी कहानी इस तरह जाएगी और सर्किट को बोलते हैं inductive circuit. This series LCR circuit is known to be inductive circuit. देखिए क्यों इंडक्टिव सर्किट, क्योंकि वीएल भारी पड़ गया, बड़ा हो गया, इसलिए इसका बिहेवियर कैसा बन गया, ओमेगा टी माइनस फाइव। आपने ध्यान दिया था ना कि इंडक्टिव सर्किट में वीएल, वीएल था विक्ट्री लीड, तो वीएल आगे रहना चाहिए। यहां देखिए वीएल आगे है, तो वीएल अगर आगे है तो इसमें बिहेवियर कैसा आ जाएगा, इंडक्टिव सर्किट जैसा, बिल्कुल आसान होता है, बिल्कुल मस्त हो जाओगे समझ के। आगे बात करते हैं, मान लीजिए दूसरी कहानी में हमारी इसकी अपोजिट यानी एक्सएल की वैल्यू छोटी हो जाए एक्सी से, या एक्सी की वैल्यू बड़ी हो जाए, बात दोनों बराबर है, ठीक है। तो उस सिचुएशन में ये पोर्शन ज्यादा ताकतवर है, तो यहां पर ऐसे बनाओगे अगर वीसी तो वीएल यहीं पे निपट जाएगा, तो ये, ये जो पोर्शन रहेगा इतना, इसे लिखोगे आप वीसी माइनस वीएल, क्योंकि डोमिनेंस इधर है ना, ये वोल्टेज वीसी का वीएल से भारी पड़ गया, ऊपर का अपोजिट केस हो गया साहब। तो जब अपोजिट केस हो जाएगा, नीचे ही चला जाएगा वीएल, तो उस समय क्या हो जाएगा, टेन फाइव की वैल्यू हो जाएगी XC minus XL upon R. भाई ट्रायंगल में एक्सी बड़ा हो रहा है तो एक्सी को बड़ा कर दो, हो गई कहानी, cos phi R upon Z ही रहेगी। अब ये बन जाएगा कैपेसिटिव सर्किट, क्योंकि यहां पर डोमिनेट कौन कर गया है, वीसी साहब बड़ा हो गया है वीएल से। देखिए ऊपर का अपोजिट है, ऊपर का अपोजिट है, तो यहां पर डोमिनेंस कितना है कैपेसिटिव सर्किट का, और कैपेसिटिव सर्किट में जो वोल्टेज होता है वो लैग कर जाता है। ये हमने वीएल से घोट रखा है। लैग करने का मतलब भाई ये तो फॉर्मूला पहले से फिट है, ये लैग करेगा तो दूसरे का करंट को लीड कराना पड़ेगा, तो ओमेगा टी प्लस फाइव कर दो, खेल खत्म हो गया। लीड करने बहुत सरल। आगे बात समझते हैं बेटा, मान लीजिए दोनों बराबर हो जाएं, भाई वो डायग्राम यहां अरे छपा हुआ है, बड़ी सुंदर बात। ये अगर वीएल और वीसी दोनों बराबर हो जाएं तो ये दोनों एक दूसरे को मार देंगे, भाई ये दोनों बराबर है तो यहां कुछ नहीं मिलेगा। खट, खच्चू <laughs> खच्चू का मतलब वीएल वीसी बराबर है तो दोनों ने निपटा दिया एक दूसरे को, तो केवल आर ई आर तो बचा। अब आर ई आर बचा तो ये कैसा हो गया, प्योरली रेजिस्टिव सर्किट। कितना आसान है यार, मजा आने लगता है जब पढ़ते हैं। तो ये हो गया साहब प्योरली रेजिस्टिव सर्किट। अब प्योरली रेजिस्टिव सर्किट का कहानी तो आपको मालूम है, I R M S equal to E R M S upon Z. बात खत्म हो गई, क्योंकि एक्सएल माइनस एक्सी का क्या होगा, पुच्चू। पुच्चू मतलब दोनों निपट चुके हैं, तो आर दोनों एक फेज में, यानी करंट वरंट सब एक फेज में चली जाएगी। मतलब अगर इक्वेशन लिखने का मन कर जाए तो कोई चिंता नहीं। ये देखिए सप्लाई लगाई थी आपने ईएमएफ की, और आई लिखने जाएंगे तो इसको आई नॉट अब सेम फेज में आ गया है, तो इसको साइन ओमेगा टी लिख दो। ये दोनों, दोनों की कहानी, ये डायग्राम जो बनाया ये पीछे वाला ही कॉपी पेस्ट मारा है, तो इसका डायग्राम ना समझ लेना ये, ठीक है। ये समझाने में तो ये कुछ नहीं आएगा, तो एक ही प्योर, प्योर, प्योर रेजिस्टिव सर्किट आ जाएगा। ये डायग्राम पीछे वाला है, ये समझिए। बात पकड़ पाए होंगे, इतनी बात पकड़ ली तो आप शानदार प्रदर्शन करने के लिए तैयार हो चुके हैं भाई। अच्छा न्यूमेरिकल आ गया, कर लेते हैं। देखिए साहब numerical, in a series LCR circuit with an AC source of effective voltage 50 volt, frequency है न्यू है 50 अपॉन पाई, मैं लिख देता हूं जिसे आप पकड़ पाए, फिर सोल्यूशन पीछे है। एलसीआर सर्किट में बना ही ले क्या, तो भाई ऐसे बना लो, और चलो भाई ऐसे दिखाने के लिए दिमाग पकड़ना पकड़े तो, तो मजा आए। ये साहब बन गया सर्किट। और इफेक्टिव वोल्टेज यानी वी आर एम एस दे रखा है, इफेक्टिव वोल्टेज को भी वी आर एम एस ही बोलते हैं, आर एम एस 50 वोल्ट, ई वी जो भी बोल रहे हो। और फ्रीक्वेंसी कितनी है, 50 अपॉन पाई हर्ट्ज। Are कितना है, 300 ओम। सी कितना है, 20 माइक्रोफैरेड। एल कितना है, 1 हेनरी। ये कहानी है, ऐसे डायग्राम बना दो, टीचर खुश हो जाएगा। फाइंड, वो समझ जाएगा, फंडा क्लियर है बच्चे का। Find the RMS current in the circuit, हमें चाहिए क्या, बहुत सरल सवाल है, I RMS in the circuit. अरे V is to I R यार, V is to I R, तो ये लगा दो E R M S upon Z.
ओम्स लॉ पढ़े थे ना जमाने में, जमाने में दम है। तो आई की वैल्यू हो गई वी अपॉन आर, वही तो लगाए हो। ई आर एम एस दे रखे हैं, ये देखो आपको निकालना है जेड, जैसे ही जेड निकालोगे खेल खत्म। और जेड निकालने की चर्चा आप, आप घोटे थे formula, under root R square XL XC में जो भी बड़ा होगा कर देना, रूट स्क्वायर में तो वैसे भी सब पॉजिटिव होता है, तो एक्सएल माइनस एक्ससी का होल स्क्वायर लिख देता हूं, कोई भी निगेटिव पॉजिटिव है क्या फर्क पड़ता है यहाँ। जेड निकाल के वैल्यू पुट कर दो, खेल खत्म। आइए कर लेते हैं, बहुत ही आसान। तो ये देखिए ये जेड निकालने की प्रक्रिया है। तो एक्सएल निकालो, आर तो पता था 300 ओम, इंडक्टिव रेजिस्टेंस होता है एक्सएल यानी ओमेगा एल, तो 2 पाई न्यू एल, 2 पाई न्यू की वैल्यू फ्रीक्वेंसी 50 अपॉन पाई एल है 1, आ गया 100 ओम। कैपेसिटिव रिएक्टेंस ये एक्सएल की वैल्यू होती है ओमेगा एल, याद आ जाए तुमको मैं दोबारा लिख दूं, 1 अपॉन ओमेगा सी, याद कर लेना बेटा। और ओमेगा सी हो गया एक्सी, अब 1 upon 2 pi nu C value put कर दो ना, 1 अपॉन 2 पाई न्यू 50 अपॉन पाई सी कितना था लिखा होगा 20 माइक्रोफैरेड था क्या, कहां गया, हाँ 20 माइक्रोफैरेड, तो 20 माइक्रोफैरेड रख दिया, वैल्यू आ गई 500, खेल खत्म। Z की वैल्यू लगा दी R square plus XL minus XC. अब जो बड़ा था वो घटा दिया, यहाँ पे 500 बड़ा लिख रहा है तो लिखते वक्त एक्सएल माइनस एक्ससी की जगह एक्ससी माइनस एक्सएल कर दिया। डोमिनेंस किस, किसका हो गया, कैपेसिटिव रिएक्टेंस का। जो ना पूछा उसकी भी जानकारी आप दे सकते हैं, यहाँ तो मैं दूंगा नहीं वरना लंबा वीडियो हो जाएगा, वरना मजा आने लगेगा। अब ये हम लोग कैलकुलेशन बढ़ा दें आगे तो। एनीवे, तो Z की वैल्यू निकाली, आर पुट कर दी, आर यहाँ पे 300 ओम थी, 500 ओम में से 100 ओम घटा के स्क्वायर कैलकुलेशन मारी, 500 ओम आ गई। अब I R M S कितने हो जाएगा, V R M S upon Z, V R M S दे रखा है 50, उधर 50 अपॉन पांच सौ, point one ampere is the answer. बात खत्म। इस तरह से एलसीआर सर्किट के सवाल निकलेंगे। कब आया था, 2014 का है। ऐसे ही सवाल आते हैं, बस आप घबराइए नहीं, 100% कर लेंगे आप। आगे देखते साहब, एक न्यूमेरिकल और देखिए, ये कब का है, 2019 का है, ताजा ताजा माल है। आगे देखिए, the figure shows a series LCR circuit. ये एलसीआर सर्किट पहचान चुके होंगे कहानी, ये जो दी रहती है वैल्यू उसको आरएमएस ट्रीट कर लेना हमेशा। ये है ई आरएमएस, हमेशा जो ऐसे लिखा हो, ठीक। अब ये बताते हैं determine the source frequency which drives the circuit in resonance, source frequency जो रेजोनेंस देगी वगैरह वगैरह। दूसरा क्या है, calculate the impedance Z on amplitude at resonance. अच्छा, रेजोनेंस वाली चर्चा भी की नहीं है, सवाल पहले आ गया है, तो रेजोनेंस वाली चर्चा हम लोग आगे मेरे ख्याल से स्लाइड है जहां तक मैं देख लेता हूं एक बार, तो हाँ रेजोनेंस, तो ये रेजोनेंस वाली पढ़ लेते हैं, फिर इस सवाल पे आएंगे, तब आप ज्यादा इसको पकड़ पाएंगे। ठीक, रेजोनेंस क्या होता है ये समझ लेते हैं। ठीक है साहब, तो resonance condition of a series LCR circuit. तो रेजोनेंस कंडीशन का मतलब क्या होता है? रेजोनेंस कंडीशन का मतलब होता है a series LCR circuit is said to be in the resonance condition When the current through it has a maximum value, यानी करंट की वैल्यू मैक्सिमम होनी चाहिए एट रेजोनेंस। तो रेजोनेंस का मतलब क्या है? एक ऐसी कंडीशन जहां करंट की वैल्यू मैक्सिमम हो। ये इसकी डेफिनेशन होती, पूछी जाए चिपका देना, ठीक है। आगे देखते हैं। अब इसमें फॉर्मूला हमने निकाल रखा था क्या, I naught is equal to E naught upon Z. ये फॉर्मूला भी था ना, आरएमएस वाला भी फॉर्मूला था, और उसी में वैल्यू रख दो तो ई नॉट आ जाएगा। अब ये Z को अगर हमें आई नॉट मैक्सिमम करना है तो ई नॉट तो जो फ्रीक्वेंसी लगा के बैठे हो उसमें तो कुछ कर नहीं सकते हो, तो सोर्स लगाए बैठे हो, वो लगाए सोर्स। अब इस Z को अगर हम कम कर दें, if we decrease the Z then we are able to increase the I naught. Z को कम करने पर आई नॉट बढ़ाया जा सकता है। तो ये Z में क्या कम कर सकते हो, इस रेजिस्टेंस में तो कुछ नहीं कर सकते हो, जितना फॉर ए गिवन रेजिस्टेंस ये फिक्स्ड है। हाँ, ओमेगा एल और ओमेगा सी में कुछ खेल कर सकते हो। तो अगर ये स्क्वायर वाला टर्म है, इसकी मिनिमम वैल्यू क्या हो सकती है, जीरो। अगर ये घट जाएगा वैल्यू, समझिए ये घट जाएगी वैल्यू, तो टोटल वैल्यू घट जाएगी, तो टोटल वैल्यू घट जाएगी तो आई नॉट बढ़ जाएगा। भाई ये वैल्यू घटानी है डिनोमिनेटर में ना, ये तो घटने वाला नहीं, जो है वो है, इसको घटाना है, तो इसको घटाने में इसकी मिनिमम वैल्यू क्या हो सकती है, जीरो। स्क्वायर है ना, निगेटिव थोड़ी आएगा, तो ये जीरो, तो जीरो आने के लिए ओमेगा एल ओमेगा सी को कर दो बराबर। जहां ओमेगा एल ओमेगा सी को बराबर करोगे तो ओमेगा कैलकुलेट कर लिया इससे, इसकी आ गई value one upon under root L C. Angular frequency है, यहां से फ्रीक्वेंसी भी निकाल सकते हो क्योंकि ओमेगा की वैल्यू होती है टू पाई एफ। अगर आप ये वैल्यू पुट कर दें ओमेगा की टू पाई एफ, तो रेजोनेंस वाली जो फ्रीक्वेंसी है यानी यही आ जाएगी one upon two pi under root L C. ये वो फ्रीक्वेंसी होती है जहां पर आपको आई मैक्सिमम मिलता है, यानी एक्स, ये जो आपको दिख रहा है कंडीशन क्या हो गई, एक्सएल बराबर एक्ससी, इसको याद रखो, फेमस कंडीशन है। एक बार और, यानी रेजोनेंस कंडीशन क्या है, एक्सएल बराबर एक्ससी, तो ये दोनों वैल्यू हो गई बराबर और आपकी करंट की वैल्यू हो गई peak. The frequency at which the current amplitude I naught attains a peak value is called natural or resonant frequency of the LCR circuit and is denoted by FR, resonant frequency 1 upon 2 pi under root LC. ठीक है, इतनी बात जब हमने पढ़ ली तो हम वापस सवाल पे चलेंगे, उसको करेंगे, फिर इसकी आगे की चर्चा करेंगे। हम ये जान चुके हैं कि रेजोनेंस कंडीशन में एक्सएल बराबर एक्ससी होनी चाहिए या ये फ्रीक्वेंसी होनी चाहिए one upon under root L C omega वाली या एफ आर वाली one upon two pi L C. चलिए उस न्यूमेरिकल पे चलते हैं।
अब यहाँ calculate the impedance and show the potential drop across LC combination is zero at resonating frequency. चलिए इसको समझते हैं। देखिए साहब, इन्होंने बोला था कि determine the source frequency which drives the circuit in resonance. तो रेजोनेंस के लिए हमने देख लिया था कि ओमेगा की वैल्यू होनी चाहिए one upon under root L C, ये resonant frequency, resonant angular frequency है, ठीक है। तो इसकी वैल्यू क्या हो गई, omega one upon under root L C, value put कर दीजिए, एल सी वगैरह दे रखा है, एल ओ सी, और ओमेगा की वैल्यू निकाल आई आपने 50 हर्ट्स। तो ये वैल्यू आपकी निकल आती है साहब, और पहले का आंसर आपने बता दिया। दूसरा, calculate the impedance of the circuit and amplitude of the current at resonance. तो रेजोनेंस के ऊपर आपको इंपीडेंस कितना मिलेगा भाई, इंपीडेंस की वैल्यू आपने लिखी थी R square plus XL minus XC का whole square. At resonance XL और एक्ससी होते हैं बराबर, तो रेजोनेंस पे जेड की वैल्यू तो आर के बराबर हो जाएगी ना, क्योंकि तो शून्य हो गया। तो रेजोनेंस पे जेड और आर हो गए आपस में बराबर, तो I max कितनी आ गई, I max 230 root two. अब ये, ये ई आर एम एस थी, तो ये वैल्यू है ई आर एम एस। तो अगर I max आपको निकालनी होगी तो ई मैक्स लिखनी होगी, तो E max E naught upon root two is equal to E R M S लिखते हो, है कि नहीं। तो ई नॉट अगर चाहिए तो आपको लिखना होगा E R M S into root two, इसीलिए यहां पर two thirty into root two कर दिया गया अपॉन are, दो सौ तीस रूट टू अपॉन are यानी एट पॉइंट वन एम्पियर इसकी मिल गई I max. अब बात कर रहा है सी में, show that potential drop across L C, L और सी, एल है ये और सी है ये, combination is zero at resonating, resonant, resonating frequency. तो रेजोनेटिंग फ्रीक्वेंसी में आप देखिए तो वी ए, वी सी की वैल्यू निकाली तो V C I max into X C, ये वैल्यू हो गई 2033 वोल्ट फॉर्मूला लगा के। वी एल निकाली 2033 वोल्ट और V C minus V X L, V, V C minus V L कितना हो गया जीरो। तो आप देख पा रहे हैं potential drop across L C combination, across L C combination में कितना ड्रॉप यहां से यहां तक का मिला जीरो, और सवाल खत्म हो गया। ऐसे सवाल कई लोग हॉट्स बोलते हैं, लेकिन अगर आप समझ चुके हैं तो कहां से हॉट्स है। चलते करते हैं इससे आगे की बात। तो बेटा हम लोग रेजोनेंस वाले में एलसीआर में रेजोनेंस कंडीशन क्या होती है इसकी चर्चा कर चुके थे। इसके बारे में कुछ और बातें समझ लेते हैं क्योंकि ये कोर्स में बड़ी अच्छी तरीके से है और मक्खन की तरह आपको समझ में आ जाएगा, मुद्दे की बात कर रहा हूं। अब आता है शार्पनेस ऑफ रेजोनेंस या क्यू फैक्टर। क्यू फैक्टर का मतलब होता है क्वालिटी फैक्टर। तो अब इसको सरल भाषा में समझे तो रेजोनेंस की क्या क्वालिटी है इसकी बात की जाती है। कुछ ऐसा एग्जाम्पल देता हूं जिससे आप पकड़ पाएं। अब आजकल आप एफएम रेडियो शायद सुनते होंगे, तो खैर बहुत ज़्यादा फ्रिक्वेंसी का रहता था। पहले ज़माने में जो रेडियो थे वो जब किसी स्टेशन को मिलाओ सुनने के लिए तो कभी-कभी वो बाजू वाली की दूसरे चैनल को भी पकड़ लेते थे।
एक साथ दो दो तीन तीन चैनल की आवाजें आने लगी लगती थी रेडियो में। अब एफएम में ऐसा नहीं होता है क्योंकि एफएम में बैंडविड्थ काफी ज्यादा होती है। तो वो सिचुएशंस की क्या थी कि पुअर रेजोनेंस। क्यों? क्योंकि रेजोनेंस होने का मतलब क्वालिटी रेजोनेंस नहीं हुआ वहां। क्यों? क्योंकि क्वालिटी रेजोनेंस से आपकी ट्रांजिस्टर की फ्रीक्वेंसी जब प्रसारण वाली फ्रीक्वेंसी से मैच करती है तो वहां की आवाज करंट की वैल्यू ज्यादा हो जाती है और आपको वहां की आवाज सुनाई पड़ती है। अगर फ्रीक्वेंसी मान लीजिए आपकी 230 है रेजोनेटिंग, और जो भेजा जा रहा है एक भेज रहा है 230 का और एक बाजू वाला भेज रहा है 232 पे और एक भेज रहा है 228 पे, तो 230 आप लगा के बैठे हो तो 228, 32, 30 तीनों पकड़ लिया इसने, क्योंकि क्वालिटी इसकी बेटर नहीं है, तीनों स्टेशन पकड़े हुए हैं, तो आपको समझ में ही नहीं आएगा, तीनों तीन तीन आवाजें एक बार में आ जाएंगी। तो आपको ऐसा क्वालिटी फैक्टर चाहिए होता है कि रेजोनेंस जिससे कराएं एकदम साफ शुद्ध आवाज आए, रेजोनेंस शानदार हो। तो अब इसके कई तरीके थे। एक तो तरीका यह होता है कि 230 पे जो प्रसारण हो रहा है, अगला प्रसारण 230 की जगह 400 पे कर दो, पकड़ ही ना पाए, और 230 का पीछे वाला 100 पे कर दो, तो इतना गैप बन गया कि उसमें कोई पकड़ेगा ही नहीं आजू बाजू का, लेकिन कोई नॉइस तो आ सकती है भाई। मान लो उसका नहीं पकड़ा तो एक तो खर्चा हुआ, बैंडविड्थ फालतू जा रही है, इतनी बड़ी बना गैप जो बनाया है, और दूसरा नॉइस, कोई वेल्डिंग मशीन लगाए हुए बाहर डर कर रहा, उसकी फ्रीक्वेंसी आने लगी तो गड़बड़ होने लगा। उन सबसे बचने के लिए क्वालिटी इंप्रूव की जाती है। उसके लिए क्या किया जाता है, वही क्यू फैक्टर पढ़ रहे हैं हम लोग कि हमारी ये नॉइज ना आवे। ये सारी बातें डिटेल्ड में हुआ करती थी कम्युनिकेशन सिस्टम सिस्टम में, जो आपके कोर्स में अब नहीं है। तो शार्पनेस ऑफ रेजोनेंस या क्वालिटी फैक्टर, यानी कि हमें रेजोनेंस परफेक्टली ऑल राइट चाहिए। तो इसको, इसका फॉर्मूला है Q is equal to omega R upon omega two minus omega one. ये है रेजोनेटिंग, रेजोनेटिंग फ्रीक्वेंसी। यहां समझते हैं, देखिए आप क्या करते हैं यहां पर कि जैसे जैसे आप आर की वैल्यू हाई करते हैं, ओमेगा जो है फ्रीक्वेंसी जो है, अगर आप रेजिस्टेंस को बढ़ाना शुरू कर दें तो आप क्या देखते हैं कि हाई are पर आपका वैल्यू ऑफ करंट घट जाता है। फ्रीक्वेंसी नहीं चेंज होती, frequency is not dependent on R. आपने देखा था कि ओमेगा की वैल्यू डिटेल ज्यादा नहीं जाएंगे हम लोग, एलसी पे थी, यानी आर पे डिपेंड नहीं करती थी ओमेगा। तो ये देखिए आर बढ़ा भी रहे हैं, यानी यहां कम आर था, उससे ज्यादा, उससे ज्यादा, फिर भी ये ओमेगा वाली लाइन नहीं खसकी, सबका वही ओमेगा मिला उसी पे, लेकिन आई नॉट घट गया। इसके लिए आई नॉट ये था, इसके लिए आई नॉट ये था, इसके लिए आई नॉट ये थे, यानी आई नॉट हमारी करंट की वैल्यू काफी डिप कर जाती है, डिप कर जाती है आई नॉट, तो बहुत ही शानदार आवाज नहीं आ पाती है हमारे पास, क्योंकि पीक नहीं अचीव हुआ ना, फिर इतने छोटे में फिर जितने आजू बाजू वाली नॉइस है सब पकड़ लेगा ये। तो इस बात को ये हो जाती है, ओमेगा आर है रेजोनेटिंग फ्रीक्वेंसी।
ओमेगा टू ओमेगा वन क्या है अभी आपको समझाते हैं। अब क्या किया जाता है, दूसरा ग्राफ देखिए आप, इसमें ओमेगा आर पे तो रेजोनेटिंग फ्रीक्वेंसी है, इससे बाजू में ओमेगा वन ओमेगा टू ये जो लिखा हुआ है ये आर आई की वैल्यू लेते हैं, इसके बाजू में जो वैल्यू होती है, देखिए E naught upon root two R लिखा हुआ है ना, इसको लिख सकते हो I naught upon root two, यानी zero point James Bond seven zero seven I naught. इस पर, इस, इस पर इस वैल्यू के लिए करंट की वैल्यू पे एक लाइन खींच लो, जो ये कट करे इस ग्राफ को उससे मिला दो पहला वाला ओमेगा वन और बाजू वाला ओमेगा टू, यानी हमारा ये जो कहानी रहेगी बीच की उसी में हम लोग बैंडविड्थ की चर्चा करेंगे। ये हो गई बैंडविड्थ ओमेगा टू ओमेगा वन का डिफरेंस, और ये इसी वैल्यू को ओमेगा वन, इसको ओमेगा टू और बीच वाली को रेजोनेटिंग फ्रीक्वेंसी को ओमेगा आर बोलोगे। तो क्वालिटी फैक्टर क्या हुआ, ओमेगा आर जो रेजोनेटिंग फ्रीक्वेंसी है, और डिवाइड कर रहे हैं omega two minus omega one से, यानी omega two minus omega two जितना कम करोगे क्वालिटी फैक्टर उतना इंप्रूव करेगा। ठीक, तो ये ज्यादा नहीं रखते, अगर ज्यादा चौड़ा कर देंगे तो बाजू के नॉइज मिल जाएंगे हमको। और ओमेगा आर और इसको omega two minus omega one, ये जो गैप है, ये जो गैप है इसके बीच का, उसको देखते हुए डेल्टा, अ, ओमेगा बोलते हैं, इसी को बैंडविड्थ बोलते हैं। ये आपकी बैंडविड्थ है, कहीं ये लिखा हुआ है देखिए, ये बैंडविड्थ है इसकी, ठीक है। तो ये रेजोनेटिंग फ्रीक्वेंसी अपॉन बैंडविड्थ, इसी को बोलते हो क्वालिटी फैक्टर। सवाल इस पे फॉर्मूला बेस्ड आते हैं, चिंता की आवश्यकता नहीं, मैंने थोड़ा डिटेल में आपको बता दिया। तो क्यू हो जाएगा omega R upon two delta omega, या omega R upon omega two minus one omega L upon R, ये भी फॉर्मूला आता है। और जिस फॉर्मूले को ज्यादा यूज करेंगे आप वो फॉर्मूला ये है। तो Q is equal to one upon omega R C R या is equal to one upon R under root L by C. ये आपका क्वालिटी फैक्टर है। क्वालिटी फैक्टर का मतलब क्या है मैंने आपको समझा दिया। रेजोनेंस का क्वालिटी शानदार होना चाहिए, और उसके बीच का लॉजिक भी बता दिया। इतना लॉजिक मोर देन इनफ है साहब, मोर देन इनफ। ठीक, आगे चलते हैं हम लोग। सवाल आ गया, इस न्यूमेरिकल को भी निपटा लेते हैं। लिखा है कैलकुलेट द क्वालिटी फैक्टर, क्यों निकालना है एलसीआर सर्किट का, विथ एल दे रखा है, सी दे रखा है और आर दे रखा है। ये देखिए एलसीआर हमको गिवन है। Mention the significance of quality factor in LCR circuit. Significance में काफी चर्चा आपसे कर ही चुका हूं। तो अब देखिए क्यू होता है one upon R under root L by C, value feed कर दो one upon R L by C, और ये वैल्यू देखी आ जाती है सौ। अब देखिए इसका कोई यूनिट नहीं होता क्वालिटी फैक्टर का, यहां पे देख लीजिए, क्योंकि ये रेशियो में क्या है, ऊपर और नीचे की फ्रीक्वेंसी ही तो है। तो this is this is it has no unit, कोई यूनिट नहीं है, ये रेशियो है केवल, बात पकड़ में आई होगी, तो इसीलिए इसका कोई यूनिट यहां पर मेंशन आपको नहीं दिखता। 100 आ गया क्वालिटी फैक्टर। बाकी it signifies the sharpness of resonance, जितना शार्पनेस अच्छा होगा उतना रेजोनेंस मजेदार मिलेगा, अच्छा मिलेगा। <laughs> आगे समझते हैं पावर इन एसी सर्किट्स। अब देखिए पावर इन एसी सर्किट में पी एवरेज जब आप लिखते हो, the rate at which the electrical energy is consumed in electric circuit is called the power. ये डेफिनेशन तो वही है पुरानी जो समझते हैं। यहां पर पी एवरेज में आता है E R M S into I R M S और एक टर्म और आता है कॉस फाई, इसको पावर फैक्टर भी बोलते हैं, अभी लिख के दिखा, लिखा हुआ है आगे स्लाइड में दिखाता हूं। कॉस फाई की वैल्यू आर अपॉन जेड हुआ करती थी, मैंने आपको समझा दिया था पिछले वाली स्लाइड अगर आपने ध्यान से देखी होंगी तो कॉस फाई को आर अपॉन जेड भी लिखा जा सकता था। P average E R M S I R M S R upon Z, और ये सारी सारी वैल्यू यहां से आप इस ग्राफ को अच्छी तरीके से भली भांति समझ रहे हैं, तो पी एवरेज आप पकड़ के रखिए। आगे समझते हैं स्पेशल केसेस। देखिए ये पूछा जाता है प्योर रेजिस्टिव सर्किट है, तो प्योर रेजिस्टिव सर्किट में आप जानते हैं कि फाई यानी फेज डिफरेंस हो जाता है जीरो प्योर रेजिस्टिव सर्किट में, क्योंकि आई और वी दोनों एक ही दिशा में रहते हैं, तो उस सिचुएशन में कॉस फाई की वैल्यू हो जाएगी वन, क्योंकि कॉस जीरो होता है वन। तो पी एवरेज कितना आ जाएगा, E R M S I R M S, ये वन हो गया, तो E square R M S upon R. ये हो गई कहानी किसकी, pure resistive circuit. Pure inductive circuit, तो प्योर इंडक्टिव सर्किट में फाई की वैल्यू होती थी पाई बाई टू, आप जान रहे हैं, तो कॉस पाई बाई टू रखोगे तो पी एवरेज कितना आ गया, शून्य। तो प्योर इंडक्टिव सर्किट में पी एवरेज जीरो होता है। प्योर कैपेसिटिव सर्किट, इसमें भी देखिए फाई की वैल्यू हो जाएगी minus pi by two, leading lagging सब में समझा चुका हूं। कॉस पाई बाई टू आप रखोगे फिर से पावर आ गई जीरो। देखिए तो pure inductive circuit, pure capacitive circuit की जो पावर, एवरेज पावर है वो शून्य होती है। आगे बात समझते हैं स्पेशल केस। अब बच्चों बात करते हैं सीरीज एलसीआर सर्किट की। तो देखिए सीरीज एलसीआर सर्किट में क्या होता है, तो पी एवरेज आ जाएगा E R M S I R M S into cos phi. ये सीरीज एलसीआर सर्किट की कहानी है, बात पकड़ में आ रही होगी आपके। और फाई की वैल्यू होती थी, आप जानते थे ना, ये लिखा था अभी पुरानी स्लाइड्स देखते हैं, अभी पढ़ाया है आपको, XL minus XC upon ऐसे करके निकाल रहे थे अपना, ये जेड था नीचे, XL minus XL minus XC upon R था नीचे, ठीक। तो ये वैल्यू हो गई आपकी एलसीआर सर्किट में। और अब देखिए लिखा sometimes phi may have a non zero value for series L R L C and LCR series circuit, यानी फाई की वैल्यू नॉन जीरो हो सकती है, लेकिन ध्यान देना होगा कि जब पावर कंज्यूम होगी उसमें तो केवल रेजिस्टेंस में होगी, एल और सी पर नहीं होगी।
बात समझ पा रहे हैं? यानी जो एल आर और एल सी सर्किट में पावर एवरेज जीरो पड़ा है, हो सकता है ये जीरो ना हो, फाइव फाइव की कॉस फाइव जीरो ना हो। अगर मान लो कुछ पावर जाती भी है तो वो पावर इंडक्ट इंडक्टेंस इंडक्टर पे या कैपेसिटर पे नहीं खर्चा होगी, आर पे खर्चा होगी। ये समझने वाली बात है। Power dissipated at resonance in LCR circuit, resonance condition में पावर कितनी डिसिपेट होगी, तो यहां पर एक्सएल बराबर एक्ससी होता है, कंडीशन आप जान चुके हैं रेजोनेंस की, तो फाई की वैल्यू हो जाएगी आपकी जीरो, तो कॉस फाई हो जाएगा वन। भाई एक्सएल माइनस एक्ससी का ट्रायंगल बनाए थे ना ऐसे, ये था एक्सएल माइनस एक्ससी, अब ये वैल्यू हो गई जीरो, तो ये फाई कितना हो गया, फाई हो गया जीरो। इस सिचुएशन में तो पी एवरेज कितनी हो जाएगी, E R M S into I R M S, that is maximum power is dissipated in the circuit through R at resonance. बात खत्म हो जाती है। सारी बात बारीक से बारीक आप समझ सकते हैं, पूरा चैप्टर ही धचड़ लिया हम लोगों ने, भले थोड़ा समय लग रहा है लेकिन कुछ पढ़ने की आवश्यकता नहीं, इतने काम हो जाएगा। हाँ, डिटेल चीजें चाहिए तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। चलिए आगे की बात और करते हैं हम लोग, पावर फैक्टर की बात करते हैं। ये भी पूछा जाता है, बड़ा फेमस रहता है टीचरों के बीच में। तो कुछ नहीं है, कॉस फाइव को बोलते हैं, this is power factor. Power factor cos phi R by Z, R upon R square plus omega L minus one upon omega C का होल स्क्वायर। अब प्योरली इंडक्टिव सर्किट है या कैपेसिटिव है तो फाई होता है 90 डिग्री, तो यहां पर पावर फैक्टर कितना हो जाएगा इसके लिए, ये हो जाएगा जीरो। तो प्योर इंडक्टिव या कैपेसिटिव सर्किट के लिए पावर फैक्टर कितना होता है, शून्य, ध्यान रखिएगा। प्योर रेजिस्टिव सर्किट के लिए फाई होता है जीरो, तो पावर फैक्टर कितना हो जाएगा वन। समझ पा रहे हैं, प्योर रेजिस्टिव सर्किट अगर है तो पावर फैक्टर कितना हो गया, पावर फैक्टर वन, और इंडक्टर वाला सर्किट है या कैपेसिटर वाला है तो पावर फैक्टर कितना हो गया, जीरो। ये देखिए लिखा हुआ है, thus the power factor assumes the maximum value for a purely resistive circuit. ये पावर फैक्टर क्योंकि कॉस फाई को पावर फैक्टर बोले तो पावर फैक्टर की वैल्यू हमेशा जीरो और वन के बीच में घूमेगी, बाकी ये आपके ऊपर <laughs> तो जीरो वन से के बीच रहेगी या उसके बराबर रहेगी। आगे बात समझते हैं, average power associated with a pure resistor. तो एवरेज पावर कितनी लगती है प्योर रेजिस्टर सर्किट में, पी एवरेज का मतलब हो जाता है we not I not, ये जानी रहे V R M S into I R M S, यानी V square R M S upon R. ये प्योर रेजिस्टिव सर्किट का एवरेज पावर है। आगे बात समझते हैं बेटा, energy and average power association. तो प्योर इंडक्टर सर्किट है, ये कैसा सर्किट है, प्योर इंडक्टर। तो प्योर इंडक्टर सर्किट का मतलब ये सर्किट की बात कर रहे हैं, भूल ना जाना कि क्या चल रहा नहीं चल रहा, दिमाग से ही चला जाए। एसी सोर्स लगा हुआ है, तो एनर्जी स्टोर्ड, इसमें जो एनर्जी स्टोर्ड होती है इसके अंदर, वो मैग्नेटिक फील्ड के फॉर्म में स्टोर होती है, और साथ में उसकी जो वैल्यू होगी वो होती है U equal to half L I naught square. P average कितना होगा? जीरो। तो यहां पर मैग्नेटिक फील्ड के फॉर्म में एनर्जी स्टोर होगी, पावर एवरेज जीरो। बात करते हैं प्योर कैपेसिटर सर्किट की, इस तरह वाले सर्किट की, प्योर कैपेसिटर, इसमें एनर्जी जो स्टोर होती है वो इलेक्ट्रिक फील्ड के फॉर्म में होती है, तो इलेक्ट्रोस्टैटिक एनर्जी स्टोर होती है और उसकी वैल्यू होती है हाफ सी वी स्क्वायर। पहले वाले में मैग्नेटिक फील्ड के फॉर्म में थी, इसमें इलेक्ट्रिक फील्ड के फॉर्म में। पी एवरेज इसका भी जीरो है। ठीक है साहब, प्योर कैपेसिटर सर्किट का एनर्जी एंड एवरेज पावर की बातचीत की जा रही है। आगे बात करते हैं बच्चों, आगे आता है एलसी ऑसिलेशंस। तो एलसी ऑसिलेशंस भी आपके चैप्टर में है, इसका क्वालिटेटिव एनालिसिस है। क्वालिटेटिव एनालिसिस मतलब न्यूमेरिकल नहीं आएंगे, डेरिवेशन नहीं करना है, केवल कैसे होता है ये जानना है। तो आप जानते हैं कि जब हम लोग एल और सी को, मतलब कुछ ऐसे समझ लीजिए, ये लगा दिया एल और यहां लगा दिया आपने कैपेसिटर सर्किट, ये सी है, ये एल है, इसको चार्ज कर दीजिए, इसमें एनर्जी कितनी होगी? तो आप जान रहे हैं कि जो कैपेसिटर में होती है हाफ, ये कैपेसिटर की एनर्जी है, मैं यू ही लिख के छोड़ रहा हूं, बाकी हाफ वगैरह वगैरह, यहां यू भी लिख के छोड़ देंगे। इसमें मैग्नेटिक फील्ड वाली एनर्जी नहीं, इलेक्ट्रोस्टैटिक वाली एनर्जी। जब चार्ज करके छोड़ते हैं तो ये ऑक्सीलेट करते हैं। थोड़ा सा डायग्राम है वो समझ लेते हैं, दो मिनट में समझ में आ जाएगा। तो देखिए इसमें क्या होता है, क्या ये one two three four five six seven eight ऐसे है, one two three four five six seven eight, ये डायग्राम का सीक्वेंस है, दिख रहा है आपको? बिल्कुल दिख रहा होगा। तो यहां पर आपने कैपेसिटर को चार्ज करके छोड़ दिया, तो जैसे ही चार्ज करेंगे, अब कैपेसिटर में प्लस वाला घूम के चार्ज माइनस की तरफ फ्लो करने की कोशिश करेगा। पहले जीरो थे करंट, अब करंट फ्लो होनी शुरू हो गई, यानी यहां से एनर्जी जानी शुरू हो गई, करंट जानी शुरू हो गई। तो यहां पर मैग्नेटिक फील्ड डेवलप होगा, क्योंकि वो जैसे ही करंट जाती है अपोजिशन करता है लेंज लॉ के बेसिस पे, तो यहां एनर्जी सेव होनी शुरू हो गई और ये अपोजिट करने, अपोज करने की इसने कोशिश चालू कर दी। करंट जाती रही जाती रही, मैक्सिमम करंट अचीव हो गई। अब मैक्सिमम करंट के बाद खाली हो गया कैपेसिटर, खत्म हो गई एनर्जी इसकी। अब जब ये घटने लगेगी एनर्जी, तो इसने क्या किया, देखिए जब ये पूरी करंट जाते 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 घटने लगी, तो इसने इंडक्टर ने क्या किया, अभी तो विरोध करेगा ना, देखिए यहां पर पूरी एनर्जी सेव कर चुका था, ये एनर्जी बनाया हुआ, यहां पर कैपेसिटर की एनर्जी फुल, यहां पर एनर्जी जा रही थी, दोनों में एनर्जी, यहां पर कैपेसिटर डिस्चार्ज हो चुका है, इंडक्टर में फुल एनर्जी। फिर इंडक्टर क्योंकि वो जब घटने लगेगी करंट, लेंज लॉ के भरोसे तो कहेगा घटो नहीं, तो अपनी करंट फ्लो कराना शुरू कर देगा। अपनी करंट फ्लो कराएगा तो ये चार्ज होने लगेगा, देखिए ये करंट दोनों एनर्जी आने लगी, और करते करते अपनी सारी एनर्जी यानी इसको फुल चार्ज कर देगा दोबारा। जैसे ही फुल चार्ज हो गया यहां पर फिर सिचुएशन खड़ी होनी शुरू हो गई वैसी जैसी। अब इसके बाद इसको चार्ज मिला तो फिर ये डिस्चार्ज करना शुरू हुआ, प्लस हो गया माइनस हो गया। इसकी वाली सिचुएशन देखिए, प्लस ऊपर माइनस नीचे, ये प्लस इधर माइनस इधर। अब ये फिर इसने क्या किया, एनर्जी चार्जेस फ्लो कराने शुरू किए, फिर इसके अंदर एनर्जी स्टोर्ड हुई। फिर जब घटने लगा, यहां पर देखिए दोनों में बराबर एनर्जी थी, ये पूरा खाली हो गया, एनर्जी पूरी इसके अंदर आ गई, और उसके बाद आप देख रहे हैं दोनों में एनर्जी फिर बैलेंस हो गई। तो इस तरह का जो ऑक्सीलेशंस है, एनर्जी का जाना फिर एनर्जी का फिर ऐसे आना, ये घूमता रहता, ऑक्सीलेट करते हैं। ये ऑक्सीलेशंस की जरूरत क्या पड़ती है अगर हम समझें? देखिए ऑक्सीलेशन की इसलिए जरूरत पड़ती है कि इस ऑक्सीलेशन से हम लोग ईएम वेव्स प्रोड्यूस कर सकते हैं। अब ये नहीं बताएंगे तो मजा नहीं आएगा एलसी ऑक्सीलेशंस का। Electromagnetic EM waves, mobile phone वगैरह हम लोग इस्तेमाल करते हैं ना, तो ऐसे ही चार्ज को एलसी सर्किट से ऑक्सीलेट करा के इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स प्रोड्यूस कर देते हैं। और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स तो कमाल की होती हैं, सारी कम्युनिकेशन सिस्टम उस पर बेस्ड है। तो ये इसका फायदा होता है कि ईएम वेव्स इससे प्रोड्यूस की जा सकती है और उससे कमाल कर सकते हैं आप। ये एलसी ऑक्सीलेशंस की बात, इतना आपको आ गया तो जरूरत से ज्यादा आ गया। चलिए करते हैं आगे की बात। अब बच्चों बात शुरू होती है ट्रांसफार्मर की। It is very very important topic और बहुत गहराई से पढ़ेंगे तो बहुत मजेदार टॉपिक है। ट्रांसफार्मर आपने देखे हैं, आपकी कॉलोनीज में लगे लगे हुए दिख जाते होंगे। क्या करते हैं transformer? A transformer is an electrical device. ये एक इलेक्ट्रिकल डिवाइस है for converting an alternating current at low voltage into that at high voltage और वाइस वर्सा। यानी Alternating Current जो हमारी है उसके लो वोल्टेज को आप हाई वोल्टेज में कन्वर्ट कर सकते हैं इस इलेक्ट्रिकल डिवाइस की मदद से, या हाई वोल्टेज को लो वोल्टेज में तब्दील कर सकते हैं इस डिवाइस की मदद से। तो Alternating Current ही होनी चाहिए, इसका प्रिंसिपल भी आगे लिखा मिलेगा आपको। जो लो वोल्टेज से हाई वोल्टेज में कन्वर्ट करने के काम आता है उसको बोलते हैं स्टेप अप ट्रांसफार्मर। जो हाई से लो में जाता है उसको बोलते हैं स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर। नाम दे दिए गए हैं, ये लिखा हुआ है। If it increases the input voltage it called step up, और एंड डिक्रीजेस, समझ पाए होंगे, लो वोल्टेज से हाई वोल्टेज तो स्टेप अप कर दिया है, स्टेप डाउन कर दिया है। जो स्टेप अप होता है, यहां पर देखिए ट्रांसफार्मर की फोटो बनी है, ये सॉफ्ट आयरन लगे हैं, इंसुलेटेड। इंसुलेटेड का मतलब एक दूसरे में कंडक्टिंग नहीं है, आप सॉफ्ट आयरन की पत्तियां लगाई जाती हैं क्योंकि देखेंगे एडी करंट्स कम से कम हो इस वजह से। और अगर हम लोग को स्टेप अप चाहिए, यहां पर बना नहीं है, तो स्टेप अप चाहिए तो इसको बोलते हैं प्राइमरी कॉइल और इसको बोलते हैं सेकेंडरी कॉइल। अगर स्टेप अप चाहिए तो यहां पर ज्यादा नंबर ऑफ टर्न्स दे देते हैं और स्टेप डाउन में यहाँ पे नंबर ऑफ टर्न्स प्राइमरी में ज़्यादा दे देते हैं। तो उस तरीके से अगर यहाँ की बात करें, यहाँ नंबर ऑफ टर्न्स ज़्यादा दिख रहे हैं तो ये स्टेप डाउन हो जाएगा ट्रांसफार्मर। ठीक है, लेमिनेटेड कोर होते हैं, इससे एडी करंट्स कम से कम बने, एडी करंट्स बनेगी तो लॉस होगा। आगे समझते हैं, काफी कुछ बताएं, बताऊंगा मैं इसमें। तो प्रिंसिपल क्या है ये बड़ा पूछा जाता है ट्रांसफार्मर का। It works on the principle of mutual induction. ये म्यूचुअल इंडक्शन में काम करता है। That is when a changing current is pass through one of the two inductive coupled coils. ये कॉइल्स हैं, ये कॉइल लपेटी है ना, तो ये प्राइमरी कॉइल और ये सेकेंडरी कॉइल। तो एक में अगर फ्लक्स में चेंज हो तो दूसरे में भी फ्लक्स में होता है चेंज, इंडक्टिव इफेक्ट होता है, तो म्यूचुअल इंडक्शन होता है। तो when a changing current is passed through one of the two inductive coupled coils and induced EMF is set up in the other coil, तो यहां पर जब फ्लक्स में चेंज होगा तो इंड्यूस्ड ईएमएफ बन जाएगा और उसी से कहानी आपकी बाहुबली वाली शुरू हो जाएगी। तो ये इसका प्रिंसिपल है, याद रखिएगा। फॉर्मूला जो इसमें यूज होता है I one upon I two. I one लिखने का मतलब है प्राइमरी कॉइल की बात, आई टू लिखने का मतलब है सेकेंडरी कॉइल की बात, और ये नंबर ऑफ टर्न्स है यहाँ पर। ये E two upon E M F, यानी समझ पाए हैं, इसका E M F E one, इसका ई टू, ये इसका N one, number of turns, और ये number of turns N two. तो इस तरीके से आप एक रिलेशनशिप होती है जो आप ध्यान रखिए। Efficiency of transformer, power output upon power input into hundred percent, जहां भी इस्तेमाल होगा इसका इस्तेमाल हम लोग कर लिया करेंगे। तो ये ध्यान रखिएगा ट्रांसफार्मर में कुछ विशेष बातें। आगे चलते हैं, एनर्जी लॉसेज इन ट्रांसफार्मर। देखिए ट्रांसफार्मर का सबसे शानदार इस्तेमाल क्या होता है वो भी इसमें देखेंगे कि दूर तक बड़ा ट्रांसमिशन कर सकते हैं इसी का हम लोग। तो लॉसेज भी पूछे जाते हैं, इसलिए मैंने आपके सामने लेके आए तीन चार पांच तरह के लॉसेज लिखे हुए हैं। कॉपर लॉस होता है, तो कॉपर लॉस होने का मतलब है आप वे जो वाइंडिंग करते हैं, वाइंडिंग कितनी ज्यादा कितनी कम कर रहे हैं उसमें कॉपर लॉस हो जाता है, बहुत ज्यादा कॉपर लगानी पड़ जाती है। ठीक है, दूसरी बात करते हैं एडी करंट लॉस। अब आपकी जो आपने लेमिनेटेड कोर्स लगाए थे उसमें एडी करंट कम से कम बने इसलिए लेमिनेटेड कोर्स लगाए थे, फिर भी एडी करंट कुछ तो बनती है तो वो एडी करंट का भी लॉस हो जाता है उसमें। और कॉपर लॉस में आप कॉपर का कुछ तो रेजिस्टेंस होगा तो वहां पे हीट के फॉर्म में भी लॉस होता है, ये कॉपर लॉस है, हीट के फॉर्म में लॉस होना। हिस्टेरेसिस लॉस, आपका डीमैग्नेटाइजेशन, ये कोर्स अब नहीं रहा है, डीमैग्नेटाइजेशन और मैग्नेटाइजेशन ऐसे डायग्राम बहुत गंदा बन गया है, तो ये इस तरह का डायग्राम समझ लीजिए। डीमैग्नेटाइजेशन और मैग्नेटाइजेशन करते थे आप तो उसमें ये हिस्टेरिसिस कर्व होता था, तो ये एनर्जी लूज कर जाते हैं। एक बार मटेरियल अंदर का, क्योंकि करंट फ्लक्स चेंज हो रहा है, करंट से मैग्नेटाइजेशन होता है, एक बार खत्म होता है, फिर होता है, फिर खत्म होता है, तो बार बार होने में मैग्नेटाइज और डीमैग्नेटाइज होने में ये जो बीच का एरिया है वो हाथ नहीं लगता, एनर्जी लॉस हो जाती है, उसे बोलते हैं हिस्टेरिसिस लॉस। फ्लक्स लीकेज, और फ्लक्स लीकेज में एक दूसरे में फ्लक्स पूरी तरह नहीं जा रहा है, मतलब यहां पर जो फ्लक्स बन रहा है पूरा यहां पास नहीं हुआ, 100 बना 80 गया तो फ्लक्स लीक कर गया साहब, तो फ्लक्स लीक करने पे भी आपको दिक्कत होती है। हमिंग लॉस, तो हमिंग लॉस में देखिए क्या है, यहां पर जब ये हीटअप होता है तो ये थोड़े इनलार्ज हो जाते हैं, जब ये इनलार्ज हो जाते हैं फिर ठंडा होता है फ्लक्स में चेंज में, तो एक्सपेंशन और ऐसे वाइब्रेशन करने लगते हैं। तो आप देखेंगे ट्रांसफार्मर के नीचे कभी खड़े होंगे तो ऊपर नीचे होने की वजह से एक हमिंग साउंड प्रोड्यूस हो जाती है। नीचे खड़े होकर सुनेंगे तो हम्म ऐसी आवाज आती है, किसी भी ट्रांसफार्मर के नीचे खड़े होंगे तो आप बात पकड़ पा रहे होंगे तो आपको हूं ऐसी आवाज सुनाई पड़ती है, ये हमिंग लॉस है। तो ये लॉसेस हैं आपके ट्रांसफार्मर के, ना हो तो अच्छा है लेकिन होते हैं, बाकी सब तो बहुत अच्छी बात है। यूजेस ऑफ ट्रांसफार्मर की बात की जाए बेटा तो स्मॉल ट्रांसफार्मर रेडियो रिसीवर्स वगैरह टेलीफोन में यूज किए जाते हैं, पता है आपको। वोल्टेज रेगुलेटर टीवी रेफ्रिजरेटर्स के लिए, एयर कंडीशंस के लिए आप लगाते हैं वोल्टेज रेगुलेटर, वहां ट्रांसफार्मर यूज होते हैं। स्टेबलाइज, स्टेबलाइजर लगाते हैं, कई लोग के घर में फ्लक्चुएशंस होते हैं, वोल्टेज कम आता है तो भी ट्रांसफार्मर लगाना पड़ता है उनको। Step down transformer use for obtaining large current for electric welding. जो वेल्डिंग होती है, वेल्डिंग मतलब आप वेल्डिंग मशीन देखते होंगे, वेल्डर लगे रहते हैं, उनको भी एक ट्रांसफार्मर चाहिए होता है जिससे करंट की वैल्यू ज्यादा मिले, तो स्टेप डाउन वोल्टेज कम करें, करंट ज्यादा मिले। स्टेप अप ट्रांसफार्मर चाहिए होता है एक्सरे के लिए, step up in the transmission of electrical energy for generating station to the consumers. जो हमारी पावर सप्लाई पावर स्टेशन होते हैं, बिजली जो बनाते हैं वो बहुत दूर होते हैं, हजार हजार किलोमीटर, पचपन सौ किलोमीटर, तो वहां से हमारे घर तक बिजली आ पावे उसके लिए एसी चाहिए और ट्रांसफार्मर चाहिए। डीसी को इतनी दूरी नहीं भेजी जा सकती, वो 1 किलोमीटर 2 किलोमीटर में फिक्स कर जाएगी, उतनी भी नहीं जाएगी। तो Alternating Current हो साथ में ट्रांसफार्मर, उसको उस तरीके से भेजते हैं। तो इतनी बातें आप समझिए। फिर एक देखिए न्यूमेरिकल बड़ा छोटा सा है, इस पे उसको भी समझ लेते हैं। A power transmission line needs input power 23 volt to a step down transformer with its primary winding है 400 टर्न्स। प्राइमरी वाइंडिंग यानी N1 की बात कर रहा है 4000 टर्न्स की। What should be number of the turns in the secondary coil, NS बता रहा है कितना है बता दो। To get the output power आपको 230 वोल्ट का चाहिए, ठीक है साहब। इनपुट आउटपुट मालूम है तो वीएस अपॉन वीपी लगा दिया, आपको वीएस वीपी की वैल्यू दे रखी है। वीपी था 2300 वोल्ट, वीएस था 230 वोल्ट, स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर बना रहे हैं, एनपी है प्राइमरी कॉइल का 4000, एनएस निकालना है, ये फॉर्मूला यूज कर लिया। VS upon VP is equal to NS upon NP जो दिखाया था आपको, वैल्यू फीड कर दीजिए और एनएस की वैल्यू आ जाएगी 400 टर्न्स। एनएस का मतलब यही है कि ये जो कॉइल आप बनाते हैं इस तरह से समझ लीजिए सेकेंडरी कॉइल में, तो यहां 400 टर्न्स लगाने पड़ेंगे आपको।
बात पकड़ पा रहे हैं ना, पहले में स्टेप अप था, यहाँ देखिए 4000 थे, बहुत ज्यादा टर्न्स थे यहाँ पर, थोड़े ज्यादा दिख रहे होंगे, बनाने की कोशिश की है, 4000 टर्न्स थे यहाँ। तो N1 की वैल्यू या प्राइमरी कॉइल को NP भी लिखते हैं या N1 कह दीजिए, ये है 4000 और N2 है हमारा 400। तो ये स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर हो गया, यानी वोल्टेज को देखिए डाउन कर रहा है। पहले वोल्टेज कितनी थी, 2300 वोल्ट, अब कितनी मिल रही है, 230 वोल्ट। तो ये स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर का काम करा दिया इसने आपसे, ठीक है साहब। आगे बात समझते हैं एसी जनरेटर की बात, ये भी इंपॉर्टेंट टॉपिक एग्जामिनेशन में पूछा जाता है, है बहुत सरल। ए जनरेटर, ए जनरेटर क्या होता है? A generator is a device which converts mechanical energy into electrical energy. शादी ब्याह में आपने देखा होगा, कोविड के चक्कर में थोड़ा मुश्किल चल रही है, लेकिन फिर भी एक साल पहले शादी ब्याह में देखिए पीछे ठेले वेले पे एक जनरेटर लेके चलता था, डीजल देते थे और धड़ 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 इंजन चलता था, बाकी सब बत्ती वत्ती लेके अपना मजदूर वजदूर या जो भी उनके बैंड बाजे वाले हैं वो सब चलते थे साथ साथ, और डांस, नागिन डांस होता था फिर <laughs> है ना। तो वो जो पीछे धड़ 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 चल रहा होता था वही जनरेटर था। तो इंजन था ना, आपने डीजल पिलाया उसको, जैसे कार का इंजन, ट्रक का इंजन, तो वो मैकेनिकल एनर्जी यानी उसका इंजन चालू हो गया, और इंजन चालू हो जाने के बाद वो इस जो अपर्चर है या जो इस कॉयल है उसको घुमाने लगता है। तो घुमाना इज द मैकेनिकल एनर्जी, और घूमने की वजह से इलेक्ट्रिकल एनर्जी बन जाती है, यानी बिजली बन जाती है। तो इलेक्ट्रिक मैकेनिकल से इलेक्ट्रिकल एनर्जी कन्वर्ट कर लिया आपने, यही जनरेटर का काम है। ध्यान रखिएगा जनरेटर एक मिजनोमर है, यहां लिखा नहीं है मिजनोमर, मतलब ऐसा लगता है कि एनर्जी जनरेट कर रहा है, ये एनर्जी जनरेट नहीं करता, एनर्जी को ट्रांसफॉर्म करता है। कहां से? Mechanical energy to electrical energy. Misnomer क्या होते हैं? नाम से कुछ और लगते हैं, होते असल में कुछ और हैं। जैसे क्लास 11 में लाइट ईयर पढ़ा था, बड़ा अच्छा लगता है मुझे बताने में। लाइट ईयर एक यूनिट थी, ईयर क्या होता है, समय की यूनिट लगती है, लेकिन थी नहीं, डिस्टेंस की यूनिट थी, इसे मिजनोमर बोलते हैं। चलो भाई बड़ी अच्छी बात, प्रिंसिपल, मजा आता है सब सुन के ना। प्रिंसिपल की बात करते हैं, the working of an AC generator is based on the principle of electromagnetic induction. इसकी जो वर्किंग है वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन पे बेस्ड है, ये आप जानते ही हैं। Expression for induced EMF, induced EMF में ई की वैल्यू क्या मिल जाती है, ये देखिए E phi is equal to NBA cos theta, NBA cos omega T. E मिलेगा आपको, इसे याद रखिए, E naught sine omega T, लिखने की जगह है यहां लिखता हूं, E is equal to E naught sine omega T. साथ में ये जरूर याद रखना कि ई नॉट की जो वैल्यू है, ये देखिए, वो है एन बी ए ओमेगा, इसका इस्तेमाल हो जाएगा कई बार। ये इतना पकड़ के रखिए कि ये जब मैग्नेट से मैग्नेट के बीच में कॉइल जब घूमता है, फ्लक्स में होता है चेंज, जिसकी वजह से ये इलेक्ट्रिकल एनर्जी डेवलप कर देता है, यानी मैकेनिकल को चेंज कर देता है इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, और ये एक्सप्रेशन आपके हाथ आता है ये Alternating Current का जनरेटर है। E is equal to E naught sine omega T और ई नॉट की वैल्यू आप जान रहे हैं। अब जाते जाते कुछ सरल बातें भी भाई, advantages of AC over DC, alternating current का डीसी के ऊपर एडवांटेज क्या है भाई, डिसएडवांटेज भी कुछ होता है लेकिन एडवांटेज की बात कर लेते हैं। एक तो जनरेशन ऑफ एसी हमारा इकोनॉमिकल होता है, ज्यादा खर्चा नहीं होता, कम पैसे में बन जाता है। दूसरा, the alternating voltage can be easily step down या स्टेप अप। ट्रांसफार्मर की मदद से एसी वोल्टेज का वोल्टेज, एसी करंट का वोल्टेज घटाया और बढ़ाया जा सकता है, स्टेप अप या स्टेप डाउन, डीसी में नहीं कर पाएंगे। तीसरा, the alternating current can be reduced by using a choke coil without any significant wastage of energy. अब चोक कॉइल जो, जो ट्यूबलाइट्स लगी रहती थी ना, एलईडी वाली नहीं, पहले वाली चोक कॉइल लगता था उसमें, तो उसकी मद-, अब वो कोर्स में नहीं है चोक कॉइल, तो चोक कॉइल की मदद से ज्यादा एनर्जी वेस्ट ना करके आप बहुत Alternating Current को रिड्यूस कर सकते थे आप, ठीक है। The alternating current can be transmitted to distant place, आप जान ही रहे हैं, ज्यादा सिग्निफिकेंट लॉस के बिना बहुत दूरी तक एसी की सप्लाई की जा सकती है ट्रांसफार्मर की मदद से, आपने देखा अभी। Also AC can be easily converted into DC, यानी एसी को डीसी में कन्वर्ट करना बहुत आसान है रेक्टिफायर्स की मदद से। आप सेमीकंडक्टर्स में थोड़ा बहुत ज्ञान मिलता है इसका, तो एसी से डीसी कन्वर्ट करना आसान होता है, जहां जरूरत पड़े कन्वर्ट कर लीजिएगा सर्किट बना के। AC machines are simple and robust and do not require much attention during their use. जो एसी मशीन्स होती हैं वो बहुत रोबस्ट होती हैं, मतलब जल्दी खराब नहीं होती, आप धचेड़ के इसको यूज कीजिए, वो साथ में चलती रहती है, कोई टेंशन नहीं है। डीसी मशीन्स में थोड़ी दिक्कत हो, जल्दी खराब हो जाती है। तो ये एडवांटेजेस था एसी ओवर डीसी। डिसएडवांटेजेस भी कुछ होते हैं एसी के, ऐसा थोड़ी है सब अच्छी अच्छी बातें हैं। तो डिसएडवांटेज क्या है, जो पीक वैल्यू एसी होती है वो ज्यादा होती है। देखिए root two I R M S लिखा है, रूट टू एक से बड़ा फैक्टर है तो आई नॉट हो जाएगा ज्यादा, तो ये डेंजरस होती है। अगर आप जैसे वेल्डिंग वाले मशीन में आई ज्यादा, करंट ज्यादा चाहिए, तो अगर मार वार देगा करंट तो तगड़ा लग जाएगा आपको, ठीक। दूसरा, इन फिनोमेना लाइक इलेक्ट्रोप्लेटिंग, इलेक्ट्रोप्लेटिंग आपको याद होगा, केमिस्ट्री में खूब पढ़े होंगे आप, जो ऐसे प्लेट व्लेट लगाते हैं ना, मान लीजिए पॉलिश वॉलिश करनी है किसी मेटल पे, टेंथ में भी शायद पढ़े थे आप, आप ही केमिस्ट्री वाले ज्यादा अच्छा समझ रहे होंगे। तो मान लीजिए कोई प्लस है कोई माइनस है ऐसे, तो अब अगर एसी लगा देंगे तो एसी तो प्लस माइनस बदलता रहता है, तो आप आयंस को इकट्ठा ही नहीं कर पाएंगे। किसी पे सिल्वर की पॉलिश करनी है तो पॉलिश ही कहां कर पाएंगे, वो तो आएगा ही नहीं, ये तो बदलता रहेगा प्लस माइनस, तो आयंस एक जगह इकट्ठा नहीं होंगे तो प्लेटिंग व्लेटिंग नहीं कर पाएंगे इसमें आप, रिफाइनिंग इलेक्ट्रोप्लेटिंग ये सब नहीं हो पाता, ये मुश्किल है इसके अंदर। AC is transmitted more from the surface of the conductor. अब एसी में क्या होता है कि कंडक्टर के सरफेस पे चलती है एसी, सरफेस पर तार लेते हैं तो तार की सरफेस पे एसी चलती है, अंदर से बहुत कम जाती है, नहीं जाती है। This is called skin effect, इसको बोलते हैं स्किन इफेक्ट एसी का।
स्किन इफेक्ट किसका? एसी का साहब। इससे क्या हो जाता है? देयरफॉर आपने देखा होगा कोई भी तार घर का लीजिए, हल्का सा छीलिए तो उसमें एक तार नहीं होते, बहुत पतले पतले तार मिलते हैं आपको, ऐसे गुच्छे। भाई प्लास्टिक चढ़ी होती ना इंसुलेशन, यहाँ कोई है नहीं, नहीं काट के दिखाता मैं आपको, ये तो जुड़े तार हैं, काट देंगे तो चलना बंद हो जाएंगे। तो ये तार आप छीलें, दांती छील लें, कोई घबराने की बात नहीं जरा सा, तो उसमें से बहुत महीन महीन से तार निकलेंगे, एक तार नहीं बहुत तार। क्यों? क्योंकि वो लगाने पड़ जाते हैं, क्योंकि इस सरफेस पे चलेगा, और सरफेस अगर एक मोटा तार डाल देंगे तो उतनी सरफेस हमको मिलेगी नहीं, रेजिस्टेंस हो जाएगा हाई। इसके लिए पतले पतले तार उसमें से डाले जाते हैं जिससे आराम से एसी जा सके। तो कुछ ये डिसएडवांटेजेस भी थे।